फ्रेम बना लो वेदिका।
Done sir.
Okay ठीक है।
मैं बता रहा हूँ सर, कॉपी लगेगा।
किसको?
ऑडियंस को।
अरे यार, अब देखो ऑडियंस समझदार है और जिन्हें कॉपी लगेगा बस उनसे यही कहना है कि अब गुरु को शिष्य कॉपी नहीं करेगा तो और कौन करेगा। चलो rolling, Okay.
Rolling.
JMC Study Hub presents Bade Aaram Se the academic interview with Gaurav Dubey. दोस्तों, ये हमारे इस शो का पहला interview है जिसमें हम थ्योरेटिकल और प्रैक्टिकल नॉलेज को बड़े ही आराम से विषय विशेषज्ञों से जानेंगे जो इस फील्ड के एक्सपर्ट हैं। तो Journalism एंड मास कॉम में जो भी आप पढ़ते हैं वो हम डायरेक्ट आपको सिखाएंगे उन लोगों से जो इस फील्ड में पहले से काम कर रहे हैं। तो आज इस interview में हम सीखेंगे film script writing. किनसे? उनसे जिन्होंने Rustom, इकबाल, बत्ती गुल मीटर चालू जैसी फिल्मों की स्क्रिप्ट लिखी है। तो चलिए आइए मिलते हैं उनसे, मिलते हैं vipul k rawal से।
How are you?
बस बहुत बढ़िया सर, आप बताएं। अच्छा, भोपाल अभी आप आए हुए हैं, भोपाल कैसा लग रहा है सर?
अच्छा लग रहा है, काफ़ी सुंदर, साफ सुथरा, अच्छा मज़ा आ रहा है।
जी
अच्छा, it's very nice thing, nice place.
बिल्कुल। तो जैसा कि सर मैंने अभी आपको बताया कि interview जो हमारा ये है बड़ा एकेडमिक interview रहेगा, पर जैसा कि जो क्लासेस में आपने भी अपने टाइम पे अटेंड की होंगी और बोरियत से भरी क्लासेस रहती थी, आ, मन नहीं करता था, जब प्रैक्टिकल में आप जाते थे तो ज़्यादा अच्छा लगता होगा। तो वैसे ही अब हम इस कोशिश ये कर रहे हैं कि बात थ्योरी पे करें, पर इस अंदाज में कुछ करें, और वो तो आपसे ज़्यादा बेहतर कौन जानेगा जो आपका नेचर है। और कल से मैं सर से बात कर रहा हूँ। तो सर scripting में यहीं से शुरू करते हैं। पहले तो मतलब आपके हिसाब से scripting जो है, खासतौर पर बात की जाए film scripting, कैसे समझते हैं इसको, क्या देखते हैं आप?
देखिए, पटकथा का मतलब है पर्दे पे जैसा दिखाई दे।
जी।
इतना तीन चार बेसिक रूल्स है, ऑफ कोर्स रूल्स तो बहुत सारे हैं, पर पटकथा का मतलब पर्दे पे जैसा दिखाई दे, है ना।
जी।
वो पटकथा लिखनी होती है। So basically that is a blueprint for what is going to be shown on the screen. पर्दे पे क्या दिखाना है उसका ये ब्लूप्रिंट है, मतलब ये उसका नक्शा है।
जी। हाँ।
तो जो पढ़ने वाला होगा उसको साफ साफ नजर आना चाहिए। तो जो लेखन ऐसा होता है जो पर्दे पे नजर आता है। अब याद रहे कि it's this is a visual medium, visually होता है।
ji. हाँ।
ऑफ कोर्स डायलॉग्स होते हैं जो स्टोरी को आगे बढ़ाते हैं, ठीक है।
जी।
तो इसलिए आप जो स्क्रीन प्ले लिखते हो that is a blueprint for some a film.
हम्म।
जो you know जो प्रोड्यूसर पढ़ के समझेगा।
हाँ।
दैट इज़ वाई बहुत ही मतलब जो जो पर्दे पे दिखने वाला है वो इसमें होना चाहिए कि पर्दे पे दिख रहा है फॉर एग्जांपल सीन की सिचुएशन के राम और लक्ष्मण खड़े हुए हैं, राम की आंखों में उदासी है, लक्ष्मण गुस्सा आया हुआ है, all these expression has to be written.
हम्म। हम्म।
फिर आगे सीन का सार क्या है कि क्या हो रहा है, आगे से कहाँ जाएंगे, all that has to be mentioned, you know.
जी।
अगर सीन की रिक्वायरमेंट है कि शाम का टाइम है तो मेंशन शाम का टाइम है।
हम्म।
ऑफकोर्स आप अपने इमेजिनेशन यूज कर सकते हो कि शाम का टाइम है, सुबह का टाइम है, लेकिन बरसात बहुत हो रही है, जैसे सिचुएशन, अगर बरसात की जरूरत है स्क्रीन में, उसका कहीं आगे महत्व है तो लिखिए, है ना।
हाँ।
अगर महत्व नहीं है, अपनी की मर्जी से लिख रहे हो तो कोई तो देखेगा डायरेक्टर के यहाँ बरसात की क्या जरूरत है, निकाल दो यार।
हम्म।
अगर बरसात का कोई सीन स्क्रिप्ट में रिक्वायरमेंट है कि बरसात है कि फिसल गई, interview दे रहे हैं, मतलब बात कर रहे हैं बरसात में और पीछे गाड़ी फिसल गई, है ना, तो बरसात की वजह से, तो उसका कुछ मतलब है तो रखिए आप, अगर नहीं है तो व्हाट इज द आप अपना रेलिवेंसी बहुत ज़रूरी है, तो अपना तो ऐसा होता है।
जी। हाँ हाँ हाँ। जी। ओके। मतलब वो रिलेवेंसी एक बहुत ज़रूरी है। रि- बिल्कुल। अच्छा। और इसके बाद जैसे हम देखें कि बड़ा एक जो टेक्निकल पार्ट पे हम जाते हैं तो जो सबसे बोरिंग बोरिंग पार्ट रहता है उसको हम पहले कवर कर लेते हैं interview में, उसके बाद फिर मैं आपके बारे में भी जानना चाहूँगा, आपके जो एक्सपीरियंस रहे वो भी हम बात करेंगे। सर बेसिकली जब हम बात करते हैं scripting, जब कोई भी एक राइटर करता है उसमें जो भी ख्याल हैं, जो भी इमेजिनेशंस हैं, क्रिएटिविटी, वो तो बात की बात है। पहले अब हम देखते हैं कि जो प्रोफेशनल राइटर हैं वो एक फॉर्मेट में लिखते हैं, उसमें वो एक्शन रहेगा, पैरेंथेटिकल रहेगा, सारी चीज़ें रहेंगी।
करेक्ट,
उसके बारे में आप कुछ हमें बताना चाहें, टेक्निकली बच्चों को थोड़ा बहुत सिखाना चाहें कैसे क्या रहता है, कुछ सॉफ्टवेयर्स वगैरह उसके।
सॉफ्टवेयर तो है, हाँ, there is a system to it. देखिए दो चीज़ें याद रखनी है आपको, आप फिल्म का एक्शन क्या है, मतलब वो क्या है, से फॉर एग्जांपल मैं और तुम बात कर रहे हैं, you know, सो उसमें एक्शन क्या हुआ कि ये लोग दरवाज़ा खुला, एक असिस्टेंट दरवाज़ा खुला, ये लोग चल के आए या खड़े रहे, you नो, ये बात।
जी। जी। बिल्कुल।
अब जो डायलॉग होगा वो नीचे डायलॉग में आएगा। सो एक क्लीन और एक सिस्टम है उसका लिखने का।
ओके।
एक्शन लिख दिया, अब एक्शन में अगर सपोजिंग डायलॉग में, है ना, डायलॉग में अभी जो इंटरव्यूअर है उसका जो टोन है सार्कास्टिक है, तो उसमें ये मेंशन करना है कि सार्कास्टिक टोन, ताकि एक्टर को एक रेफरेंस मिले कि व्यंग, उसका टोन में व्यंग है, you know, और सामने वाले का जवाब अगर इंटेलिजेंट है, मतलब फिर तो वो डायलॉग से ही पता चल जाएगा क्या जवाब है।
जी। हाँ। जी। हाँ हाँ हाँ। ओके ओके।
अगर सामने वाले को गुस्सा आ रहा है तो उसका उसमें लिखना होगा कि Vipul's expression changes to anger from smile, the smile vanish. अगर सपोज आप इंट्रोडक्शन दे रहे हो, मैं ऐसा स्माइल कर रहा हूँ, फिर आपने सार्कास्टिक टोन में बोला, है ना, क्या आप तो बड़ी द स्माइल वैनिशेस, तो ये लिखना है कि उसकी हंसी बंद हो गई और उसके चेहरे पे गुस्सा आ गया।
जी। जी।
और फिर oh, you have to written, you have to write उसके अंदर मेंशन का मतलब जो अगर उसका रेलिवेंस है तो, you know, अगर डायलॉग से पता चल जाता, लेकिन सी कायदे से ऐसा लिखना चाहिए कि भाई मुस, ऐसे मुस्कुरा रहा था लेकिन अचानक मुस्कुरा, तो ये एक रेफरेंस आएगा ना एक्टर को, जब तक मैं लिखूंगा नहीं तब तक कैसे आएगा।
तो ये सारे रिएक्शंस, इमोशंस जो हैं dialogue से पहले उसके मेंशन रहेंगे। जी जी बिल्कुल। हाँ।
सपोजिंग मैंने लिखा ही नहीं है, मुस्कुरा रहा था, फिर डायरेक्ट सीधा डायलॉग आ गया, तो अगर उसका ये भी है, एक तरीका ये भी है कि मुस्कुराते हुए डायलॉग बोल, उसने गुस्सा नहीं आया, तो जो उसके जो उसके मन में चल रहा है वो आपको लिखना है उधर, जो आपके कैरेक्टर के मन में चल रहा है।
जी जी। हम्म। जी। हाँ, हाँ, हाँ।
तो आपने सपोजिंग सार्कास्टिकली मुझे कोई क्वेश्चन पूछा, अब इसके मैं चार पांच तरीके से जवाब दे सकता हूँ, है ना।
जी। बिल्कुल।
तो उसको मैं फॉर एग्जाम्पल गुस्से में दे सकता हूँ या मुस्कुरा के दे सकता हूँ, है ना, या तो मैं आपकी तरफ देखूंगा और मुड़ के चला जाऊंगा, वो भी एक, तो उस सिचुएशन में कैरेक्टर का क्या काम है वो आपको क्लियरली क्या करेगा वो बताना, मेंशन करना है।
हाँ। जी। हाँ। जी। उसमें मेंशन करना है, वो बहुत ज़रूरी है।
हाँ, तो यही चीज़ है। बाकी आपको कैमरा एंगल के टॉप एंगल से ये आया वो इधर लिखने की जरूरत नहीं, वो तो शूटिंग स्क्रिप्ट जब डायरेक्टर वो उसका ब्रेकडाउन करेगा।
हाँ।
आपको खाली सीन का action by action I mean ये क्या हो रहा है कि दो लोग चल के आ रहे हैं, उसमें एक बंदे का यह है। अच्छा, ये भी नहीं आपको नहीं लिखना कि बंदा कैसा है, unless you have to show, अगर रेलिवेंस है तो कि दो आदमी चल के आ रहे हैं, एक अधड़ उम्र का ये लिख दिया आपने बराबर है कि एक मिडिल एज्ड है, सरकारी बाबू जैसा लग रहा है, ये भी आप लिख सकते हो, लेकिन आप उसमें डिटेल में करो।
हाँ। बिल्कुल। हम्म।
अच्छा, आप कपड़े भी, हाँ अगर ज़रूरत है कि भाई उसको कैरेक्टर आपको दर्शाना है तो भले ऐसा लिख सकते हो कि हम इस, भले इस दशक में कपड़े उन्होंने सत्तर के दशक के पहन रखे हैं, ऐसा लग रहा है सत्तर के दशक से निकल के आए हैं, तो वो जो कैरेक्टर है आपका वो आपको दर्शाना है क्या,
हम्म। बिल्कुल। हाँ, वो दर्शाने पर अनरेलेवेंट जो चीज़ें हैं वो ना लिखें, उससे बचना चाहिए।
वो नहीं, हाँ, जितना हो सके, हाँ उससे वो होना बचना है, हाँ शॉर्ट एंड स्वीट।
शॉर्ट एंड स्वीट।
और सपोज आपको दिखाना है कि अब कई लोग बोलते हैं, आपको ये विजुअलाइज करता है कि ये सरकारी अफसर गंजा होगा, वो जरूरत नहीं कि एक गंजे से ऑफिसर, अगर वो गंजेपन का आगे कोई मतलब नहीं है तो you don't have to describe him कि लंबा सा ऑफिसर है ना, वो क्यों, वो तुम्हारा वो छोड़ दो, वो क्यों कास्टिंग के टाइम कोई लंबा नहीं मिला तो, कोई गंजा नहीं मिला तो, या कोई गंजा मिल गया तो, वो आपका काम नहीं है।
जी। हाँ, हाँ, हाँ। हम्म। ओके।
वो हाँ, वो आपने लिख दिया कि सरकारी बाबू एक टिपिकल सरकारी बाबू लग रहा है जो हमने एक तो एक रेफरेंस पॉइंट मिल जाता है।
हम्म, हम्म।
फिर वो डायरेक्टर का विजन होगा, वो कैसे, वो सरकारी बाबू कई तरह के होते हैं, स्मार्ट भी होते हैं, ये भी, you know, तो वो वहाँ वो डायरेक्टर, तो जो रेलिवेंस होगा वो अपने आप डायरेक्टर स्क्रिप्ट के हिसाब से will figure it out.
ओके। हाँ, हाँ। <laughs> जी। Okay.
कहीं अगर कोई बार मैंने देखे सरकारी ऑफिसर जो you know जो कोटा कैंडिडेट जिसको हम बोलते हैं, तो अब ये लिखना जरूरी नहीं अगर unless it is the relevant कि भाई अजीब सा शक्ल।
हाँ, हाँ।
कई बार मैं लिखता हूँ कि क्राउड में अगली लुकिंग जूनियर आर्टिस्ट, मतलब you know गंदी लुकिंग शक्लें चाहिए इस सीन में, तो मैं ऐसा लिखता हूँ अगली लुकिंग जूनियर आर्टिस्ट, लिखना जरूरी है कई बार।
जी, जी। ओके।
या कई बार उनके there was a for example एक मोटिवेशनल स्पीकर का सीन है, मतलब क्राउड में people sitting and looking like losers, मतलब उनके चेहरे पे ऐसे जो लोग ये मोटिवेशन लूजर लूजर्स जैसे अजीब सी यार, तो फिर वो विजुअलाइज करेंगे भाई लाओ ऐसे लूजर शक्ल के लोग लाओ, वो फिर डायरेक्टर बोलेगा कास्टिंग कोऑर्डिनेटर को, कास्टिंग कोऑर्डिनेटर अपना काम करेगा, वो रेफरेंस लेगा, you know, सो सिचुएशन के हिसाब से हो।
हाँ। तो लटके होंगे चेहरे या बिल्कुल, बिल्कुल। हाँ। हाँ। बिल्कुल। तो मतलब मैं समझूं कि फिल्मों के अंदर जो आम आ, ज़िंदगी में हम जैसे कहते हैं कि जज आ, जज कर लेते हैं किसी व्यक्ति को, पर फिल्म में वो जो जजिंग है वो बेकार ना होते ऑब्जर्वेशन के तौर पर बड़ी खूबसूरत खूबसूरत चीज़ हो जाती है।
हाँ
अच्छा सर, हमने scripting की बात करी, आ, इसमें एक चीज़ मैं यहाँ पे ऐड करता हूँ कि आज क्योंकि हमारा जो प्लेटफॉर्म है पत्रकारिता एवं जनसंचार का है, आजकल बड़ी एक मशहूर कहावत है कि पहले कलम के सिपाही होते थे, आजकल कीबोर्ड के सिपाही हैं।
सही बात।
आप किस चीज़ के हैं? आपको कलम से मतलब कागज़ पे स्क्रिप्ट लिखते हैं या टाइप करते हैं?
नहीं वो तो ना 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 ना, वो, वो सॉफ्टवेयर में लिखा है।
सॉफ्टवेयर में।
सिर्फ टेक्नोलॉजी से अगर फायदे होते हैं, हाथ से लिखना ये करना सॉफ्टवेयर है, आप एक क्लिक ऑफ द बटन वो एक्शन आ जाएगा, वो आ जाएगा, तो it's a very simple thing.
जी। hmm.
जो celtex, ये celtex देखो दो तीन बड़े बड़े सॉफ्टवेयर, स्टूडियो बाइंडर है, फाइनल ड्राफ्ट है, पर celtex एक फ्री सॉफ्टवेयर है।
कौन सा सॉफ्टवेयर यूज़ करते होंगे सर आप? celtex. जी। हम्म।
तो जब मैं शुरू कर रहा था तो पैसे वैसे होते हैं, दस पंद्रह हज़ार का ही आता है वैसे तो, पर तब वो भी नहीं थे।
जी। हाँ हाँ।
तो Celtex is a free software, तो तभी मेरा हाथ बैठ गया उस पर, तो तब से वही चला रहा हूँ मैं, है ना।
ओके।
तो celtex, C E L T, कुछ लोग उसको केल्टेक्स बोलते हैं, कुछ लोग celtex बोलते हैं, प्रोनाउंसिएशन अभी मुझे नहीं मालूम, celtex ही है शायद।
ओके। जी जी जी।
तो C E L T E X, it's a very simple to use software, जहाँ आपका जो बेसिक होता है, कैसे no dialogues, action, page formatting कैसे होता है, वो अपना टाइटल पेज वो अपने आप हो जाता है, पेज नंबरिंग,
अच्छा। बिल्कुल बिल्कुल। हाँ। ji ji ji. हम्म। हाँ, कितना समय लगता होगा आपको लिखने में पूरा स्क्रिप्ट जो है?
इट रियली डिपेंड्स. देखिए लिखने से पहले तो रिसर्च करना ज़रूरी है ना, खाली लिखना तो लिखने बैठूंगा तो कुछ नहीं ऐसा, you know, उसमें बाद में पहले तो रिसर्च करना है आपको सब्जेक्ट के ऊपर, आपको कैरेक्टर बनाना है।
ओके। हाँ। हम्म।
Each and every character has to be very distinct, है ना।
ओके।
तो उसकी कैरेक्टर की कैसी होगी उसकी, ऐसा आप आंख बंद करके अगर स्क्रिप्ट पढ़ो या सुनो तो सारे कैरेक्टर एक से नहीं लगने चाहिए, सबका एक स्टाइल होता है, हर कैरेक्टर का बात करने का एक तरीका होगा, हर कैरेक्टर की एक शैली, उसकी एजुकेशन के हिसाब से एक शैली होगी।
हम्म। जी। बिल्कुल। हम्म।
फॉर एग्जाम्पल Rustom में जो भाणाभाई वारली था उसको पूछता है जज कि you know शुद्ध हिंदी में आप बताइए क्या था, बोला मैं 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 गया उधर तो बाबा नीचू पड़ेला था, तो ये लिखना, हाँ वो ला, सो अपने हिसाब से ला।
तो वो मराठी टोन और वो जो बिल्कुल, हाँ।
ऑफ कोर्स बाकी एक्टर भी इम्प्रोवाइज करते हैं, या तो अच्छा हम उसमें ये भी लिखते हैं इन मराठी एक्सेंट और इन मलयाली एक्सेंट, तो फिर डायरेक्टर उस टाइप का एक्टर भी ढूंढेगा, है ना, कि एक्सेंट में फिर जब एक्टर आ जाता है तो हम उसको बोलेंगे ये तो हमने लिखा है, आप बोलो आप कैसे बोलोगे, हो सकता है बीच में आपके एक रीजनल वर्ड यूज कर दो आप जो है ना, तो ऐसा सब होता है।
जी जी। हम्म। हाँ। जी। हम्म। हाँ।
सो ये एक प्रोसेस है पूरा, इट्स अ प्रोसेस.
बिल्कुल। तो सर हमने scripting के बारे में बात करी, ये जो एक कई शब्द हैं इसमें, प्लॉट, प्रेमाइसेस, शॉर्ट्स वगैरह, ट्रांजैक्शंस वगैरह, या फिर आइडिया हो, इस तरह इन सब चीज़ों को आप कैसे समझाना चाहेंगे शॉर्ट में?
Transitions,
मतलब आप कुछ बताना चाहें आइडिया इसके बारे में।
short तो फिल्म मेकिंग में आ गया, शॉर्ट शॉर्ट तो डायरेक्शन का काम आ गया।
हाँ।
Shot is what one scene is made up of different shots, है ना।
जी।
अ शॉट इज सपोजिंग हम ये बात कर रहे हैं, ये पूरा जो interview हमारा सपोजिंग तीन मिनट का सीन है, तो कौन सा शॉट किस एंगल से, देखिए उस ज़माने में, पहले के ज़माने में फुटेज बहुत महंगा था, क्या बोलते हैं उसको, कैमरा, तो वो लोग ब्रेक डाउन करते थे कि ये पहला जो शॉट है जो ये पूछेंगे सवाल वो इस एंगल से ही ले जाएगा, इसमें दोनों दिखाई देंगे, फिर ये लाइन उनकी ब्रेक इसमें होगी, क्लोजअप में होगी, फिर इनका जवाब क्लोजअप में होगा, और फिर बाकी काम ये मास्टर शॉट में।
जी। हाँ। बिल्कुल। हाँ। जी। हाँ। जी। हाँ। तो बार बार शूट करते हैं।
हाँ अलग, अभी एक बार तुम्हारा एक एंगल से, ये तो मैं जो आपको बता रहा हूँ scripting का नहीं, ये फिल्म मेकिंग की टेक्निक्स है।
जी। ये फिल्म मेकिंग का है, सिनेमेटोग्राफी पूरा सर।
तो सिनेमा डायरेक्शन तो ये यहाँ से हो गया सपोज आपके जितने शॉट्स है, क्योंकि लाइट वाइट लगानी पड़ती है तो इस तरफ के इस एंगल के जितने शॉट्स है पहले ले लिए जाते हैं, है ना।
डायरेक्शन बिल्कुल। जी। हाँ हाँ हाँ। ओके।
तो सपोज पहले हमने बात कर ली, मास्टर शॉट ले लिया जिसमें हम दोनों आ गए, फिर डायरेक्टर बोला कि इनके मुझे तीन क्लोजअप चाहिए और ये ये लाइन के क्लोजअप ले लो, तो ऐसा है ना, तो एक क्लोजअप ले लिए।
हम्म। जी।
फिर बोलेंगे इसमें से दो में ना ओवर द शोल्डर ले लो कि इनका शोल्डर आया लेकिन इनकी शक्ल पूरी आए, ओ एस बोलते हैं उसको, वो ले लो।
हाँ।
और फिर सेम थिंग रिपीट वहाँ से करो ताकि वो मैच हो।
ओके।
तो और फिर क्योंकि लाइट्स फिर चेंज करनी पड़ती है ऑपोजिट डायरेक्शन में, दोनों इधर भी लाइट होगी उधर भी लाइट होगी तो फिर गड़बड़ हो जाती है।
हाँ।
तो एक तरफ से हमेशा पहले लाइट दी जाती है जिसका जो इंपॉर्टेंस होता है, और फिर उस, उस लाइन में फिर उस तरफ से होता है। तो दिस इज तो डायरेक्शन का दिस थिंग।
ओके। और सर जो बाकी हमने जैसे बात करी शॉर्ट के अलावा भी जैसे प्लॉट है या फिर हमने
नहीं, वो लिखने अब कोई कब बोला कहानी का प्लॉट क्या है, सो बेसिकली इट्स वन लाइक भाई कहाँ सार क्या है, what is the plot of this.
जी। ओके।
तो भाई मेरी एक अभी ये फिल्म आ रही है जिसका प्लॉट है कि भाई एक आदमी, it's a one liner short synopsis है, एक आदमी चार साल पहले अपने मालिक का चार हज़ार करोड़ रुपए लेके भाग गया था, आज उसको पकड़ के लाते हैं, है ना।
ओके। हम्म।
अब उसके ऊपर चार अलग अलग मुकदमे हैं और ये बिस्तर के खाट पे लेटे लेटे चारों मुकदमे से निकल जाता है और, और एक हज़ार करोड़ लेके निकल जाता है। So this is the plot of your film, this is the plot of premise is approximate similar ही है कि ये प्रीमाइस क्या है भाई, यही प्रीमाइस है, हाइस्ट मूवी टाइप का है ऐसा ऐसा।
जी। okay. हम्म।
फिर स्क्रीन प्ले क्या है, तो वो फिर डिटेल में जाए।
ओके।
Screen play is as it appears on the screen, तो हर सीन कि भाई कहाँ से शुरू होगा, what is the first scene, उसमें आपको ये लिखने की जरूरत नहीं, वो ब्रेक डाउन हो के किसका क्लोजअप आ रहा है, ये आ रहा है, वो आ रहा है, जरूरत नहीं है।
जी। हाँ हाँ हाँ।
तो अगर इसमें पहला सीन है, हमने दिखाया कि एक्सटीरियर शॉट है कि एक जंगल का, जंगल ड्रोन आ रहा है, it's exterior top drone shot, drone आगे आगे आ रहा है और एक कॉटेज दिख रही है, लेकिन जैसे ड्रोन नजदीक आ रहा है एक बहुत ही दर्दनाक चीख सुनाई देती है, है ना।
हम्म। ओके।
Now we immediately cut to inside जहाँ एक आदमी का टॉर्चर हो रहा है।
हाँ। हम्म।
तो this is how we write it, है ना।
okay. तो सर scripting जब आप स्क्रीन पे लिखते होंगे एज अ राइटर, क्योंकि पूरी क्रिएटिविटी आपकी है, तो जब कोई सीन आप लिखते हैं तो उस सीन में आप सोचते होंगे कि इसमें ये वाला एंगल रहना चाहिए, ये शॉट रहे या कोई ड्रोन शॉट रहे, तो आप वो मेंशन करते हैं।
जहाँ जरूरत, सी मैं फिर से कह रहा हूँ, ड्रोन शॉट किस लिए कि भाई एक वो है, है ना, ये एस्टैब्लिशिंग शॉट है।
हाँ।
हाँ, बाकी मतलब इनफैक्ट ड्रोन भी नहीं बोलते हैं, we can we say an establishing shot.
एस्टेब्लिशिंग शॉट है बिल्कुल। और बिल्कुल।
अब वो कहाँ, लेकिन इसमें क्या है, as the drone comes close, अब ये एस्टैब्लिशिंग शॉट है तो हमें ये दिखाना है कि एज वी चार्ज, या तो हम यूँ लिखते हैं कि as we charge on the cottage a stream a scream comes, मतलब कॉटेज के अंदर जाके सुनना ही नहीं, हम जब उसकी तरफ चार्ज कर रहे हैं, मतलब सब ऊपर से आए, ऐसे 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 आते गए नजदीक, फिर धीरे धीरे जंगल आया, जंगल के बीच में कॉटेज आई, हम उसकी तरफ चलते गए, we are keep charging on the cottage, just when we are half way we hear a scream, क्योंकि वहां मुझे ऑडियो देना है, है ना, वहां मुझे ऑडियो देना है, so we have to mention it कि कहाँ पे आवाज आएगी, उस टाइप का।
हम्म। okay. जी। ओके। तो बिल्कुल सर, हमने मतलब टेक्निकल एस्पेक्ट पे तो समझा, जो बिगनर राइटर्स अब बनना चाह रहे हैं, आपको क्या लगता है कि उनकी सबसे बड़ी गलती क्या है और वो किस तरह से अपने आप को इस फील्ड में सुधार सकते हैं या अच्छे राइटर बन सकते हैं?
नहीं गल नहीं अच्छा गलती मुझे तो पता ही नहीं कौन बिगनर राइटर्स और गलती क्या कर, I don't know unless I see that particular work ना।
हाँ, मतलब जो अभी नए राइटर्स आते हैं इंडस्ट्री में, वो क्या एक मेन गलती कर देते हैं जिस वजह से ज़्यादा कामयाब नहीं हो पाते?
हाँ नहीं, काम नहीं वाला था उनको, काम नहीं आएगा तो कामयाब नहीं होगे।
हम्म।
If you don't know your job you won't be successful, बहुत सिंपल है, है ना।
हाँ। ओके।
हाँ, तो गलती बलती देखिए, वही मैं कह रहा हूँ ना कि पहले तो अपना काम सीख के आइए, है ना?
ओके।
कैसे लिखना है, क्या लिखना है, ये दो चीज़ होती है।
हाँ।
कोई भी सब्जेक्ट पे मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि सभी लोग एक्सपर्ट होते हैं, पर आप रिसर्च कीजिए, आप रिसर्च करो तो आपको पता चल जाएगा क्या सब्जेक्ट है, क्या करता है।
हम्म, हम्म, हम्म। जी। हाँ।
कोई ऐसा कोई नया लाइए, हो सकता है किसी ने ऐसी धांसू रिसर्च की, एक बंदा माली है फॉर एग्जाम्पल पौधों के साथ खेलता है, लेकिन उसको जड़ी बूटी का इतना नॉलेज है कि वो जड़ी बूटियों से जहर बनाता है और किसी को जहर दे देता है।
जी।
एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ।
हम्म, हम्म।
अब आप ढूंढिए ऐसा कोई विद्वान है तो कैसे बनाता है, एक प्रोसेस समझिए। ब्रेकिंग बैड करके एक वेब सीरीज आई है, ब्रेकिंग बैड, उस आई थी, अभी अभी भी चल रही है, बरसों सात आठ साल हो गए।
जी।
So that change the story telling का स्टाइल।
हम्म।
उसमें एक केमिस्ट्री प्रोफेसर है, वो मैथ मैथमेटाफिन बनाते हैं, मैथ बनाते हैं, तो वो राइटर ने पूरा प्रोसेस समझा, उसके जो विजुअल्स के लिए पूरा प्रोसेस समझा कि मैथ बनाने का प्रोसेस क्या है।
जी। हाँ।
और हर प्रोफेशन के जार्गन्स होते हैं कि मैथ बनाना है तो उसके लिए वो सूडोज लगेगी, गोलियां, तो हर प्रोफेशन के जार्गन्स इस्तेमाल करना है, है ना।
जी। हम्म, हम्म।
उस प्रोफेशन के अंदर की बातें आप समझाना नहीं है, पर उसके जार्गन्स इस्तेमाल करने हैं आपको।
ओके।
सो रिसर्च जरूरी है, तो रिसर्च करो, सब हो जाता है, फिर लिखो आप। सो कैसे लिखना है वो तो एक, एक सिस्टम है, तरीका है, क्या लिखना है उसके लिए तो रिसर्च करना ही पड़ेगा।
हाँ।
समझ, you know, तो आपको जो मालूम है वही आप लिख पाओगे, नहीं मालूम है तो क्या लिखोगे।
हम्म, हम्म। हाँ।
और थोड़ा अपना दिमाग लगाना है, जैसे सिंपल से सिंपल सीन को कैसे एंटरटेनिंग बनाना। फॉर एग्जांपल दो लोग खड़े हैं, बातें कर रहे हैं, लेकिन इसी को आपको बहुत बरसों पहले एक फिल्म आई थी सरफरोश, अगर याद होगा, है ना, बिल्कुल।
ओके। बिल्कुल।
तो मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ उसमें, है ना।
हाँ, हाँ।
तो उसके बस स्टॉप पे सोनाली बेंद्रे खड़ी है, आमिर खान को उसको कुछ बातें करनी है, बस स्टॉप है, तो ऐसे बोलते हैं सुनो यार, जो भी नाम है उनका, मुझे आपसे कुछ बातें करनी है।
जी। हाँ, हाँ।
हाँ बोलो ना। तो यहाँ पीछे तीन चार सरदार, एक सरदार जी खड़ा है, अब ये बात कर रहा है, इधर ही सरदार जी खड़ा है, वो ऐसे करके देख रहा है वो, है ना।
जी। हाँ।
अब वो पूरे सीन में वो हाईलाइट हो गया, तो ये आमिर खान बोलते देखो मुझे तुमसे, इसकी तरफ देखता है वो, और सरदार जी ऐसा करके देखता है, वो सीन उभर के आ गया।
हम्म। हाँ, हाँ। ओके।
सो इतनी सीरियस बात कर रहा है इधर ये।
हम्म।
इवन गैंग्स ऑफ वासेपुर में एक सीन है, वो लोग किसी को गोली मारने आते हैं, वो अपना क्या नाम है उसका, डेफिनेट है, और तीन चार लोग हैं, उधर सुल्तान नाया हुआ है, तो एक नाड़ा बांध रहा है, you know, एक फोन पे बात कर रहा है, एक दूसरे से बात कर रहा है, ये कर रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है, मतलब है इतना सीरियस सीन, पर इसको ऐसा वो लोग ने लाइट वो लिया ड्रामेटाइज, तो वो उसके लिए आपको पकड़ चाहिए।
हम्म। जी, बिल्कुल। हाँ। जी। उसको ड्रामेटाइज कर दिया और बिल्कुल। Okay.
Even same gangs of Wasseypur का एग्जाम्पल दे रहा हूँ, जब एक सीन में मनोज बाजपेयी जी उनके वो पहलवान का कत्ल करते हैं, वो चल के आ रहा होता है गली में, उसको बोलता है क्या पहलवान, तो उसको कहा बस बस रही है, तो एक जो छोटा सा एक चाकू, सी उसको पता है कि ये पहलवान है, उसको मैं सीधा ऐसे नहीं मार सकता, तो आप देखो पूरा राउंड ट्रॉली में ऐसे खच करके मारा, फिर ऐसे घूम रहा है, फिर ऐसे, वो क्योंकि ये छोटा आदमी है ना, उसके नज़दीक नहीं जा रहा, वरना पहलवान तो दबोच लेगा उसको।
हाँ। जी। करेक्ट।
वो सीन याद करो आप कैसे, in fact you can use that, है ना, गोल गोल घूम के खच खच ऐसे ऐसे मार रहा है, फिर जब उसका दोस्त आता है उसके गले पे मारता है, दौड़ा के मार, सो एक तरीका होता है हर चीज़ का, है ना, तो उसको दर्शाने का, उसके लिए आपको आपका दिमाग लगना।
हम्म हम्म, बिल्कुल। वो दर्शाने का या स्क्रीन पे दिखाने का। हाँ।
सी आपको एक सिंपल कन्वर्सेशन दो लोगों के बीच में इंटरेस्टिंग कैसे बनाना है ना, एंटरटेनिंग, और ऐसा नहीं कि कहीं से चुरा, कुछ नया तरीके से बताना है ना।
हम्म। ओके।
जैसे मैंने आपको उस सीन का एग्जांपल दिया, इसको प्यार की बात करने लगे, वो सरदार खाली खड़ा है, ऐसे ऐसे अजीब सी एक्सप्रेशन में खड़ा है, आ गया ना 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 वो सीन नहीं, जरूरत तो डायरेक्टर सोचा ना राइटर ने, हाँ बनाने के लिए।
हम्म हम्म, हाँ। तो वो इंटरेस्टिंग वे आ गया उसमें, जबकि उनकी इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं थी। मतलब ज, हाँ, उस उसको इंटरेस्टिंग बनाने के लिए, नहीं तो सिंपली वो सीन तो सिर्फ कन्वर्सेशन का था।
तो कोई प्रोफेशनल ऐसा लिखेगा ही नहीं ना। हाँ, तो यही होता है, राइटिंग यही होती है।
सही बात है। बिल्कुल। हाँ।
तो एमेच्योर लिख देगा कि बस स्टॉप पे वो आके बोला कि अरे मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, हाँ, लेकिन उसको कैसे उभार के लाना, क्योंकि एक एक सीन उभर के आ जाता है फिर एवरी, तो वही तो कला है, तो दैट इज द क्राफ्ट, है ना।
बहुत सिंपलिस्टिक वे में। हाँ। बिल्कुल बिल्कुल। जी। अच्छा, ये आप अपने सर स्टोरीज में कैसे लाते होंगे जो रिकॉल वैल्यू है?
हाँ
जैसे अगर हम Rustom की बात करते हैं या बत्ती गुल मीटर चालू की बात करते हैं, Rustom में वो चेस वाला जो सीन है, ऐसे कई सीन्स हैं लोगों के दिमाग में वो डायलॉग्स के साथ बैठ जाते हैं। आ, जैसे वो थ्री बुलेट वाला जो सीन है, टेक्निकल पार्ट, उसमें पब्लिक को बहुत इंटरेस्ट आता है, और ख़ास तौर पर जो कोर्ट रूम के ड्रामा होते हैं उसको जो आपने उसमें दिखाया है, उन सब चीज़ों के बारे में आप कुछ बताएं।
करेक्ट करेक्ट। नहीं, सी लाइक I said ना, कोई भी सीन क्यों याद रहेगा, शोले के डायलॉग आज तक क्यों याद है हमें, वेरी फैक्ट क्यों याद है, क्योंकि डायलॉग सॉलिड थे, है ना।
हाँ।
कादर खान का, कादर खान साहब के कुछ पिक्चर के डायलॉग क्यों याद है हमें, वो सॉलिड थे, है ना।
जी। हम्म।
बोलो इवन आज कपिल शर्मा शो के ये अपना ये क्या नाम डॉक्टर गुलाटी की कुछ लाइंस बड़ी स्टाइल वो याद रह जाता है।
हाँ बिल्कुल।
तो अगर अच्छा होगा तो दिमाग में बैठ ही जाएगा। कोई अच्छी अच्छी है तो तुम बार बार देखोगे मजे लेने के लिए, तो अपना जो चीज़ बार बार करोगे आपके दिमाग में बैठ जाएगी।
जी। हम्म।
वो वेरी सिंपल सा चीज़ है, you know. तो उसके लिए कोई सोचता नहीं कि हमें तो काम है कि हमारे इंटरेस्टिंग। अभी सरफरोश को तो बाईस साल हो गए, मुझे वो सीन कैसे याद है, है ना।
जी। हाँ।
और मैं बताऊंगा तो सामने वाले को भी याद आ जाता है कि हाँ ये वो खड़े थे और पीछे सरदार ऐसे करके खड़ा था, बोले हाँ यार मुझे याद है, बड़ा फनी सीन था, कोई भी बोलेगा।
हाँ। जी। हाँ।
So that is the thing, ऐसा होता है।
बिल्कुल।
तो इसके लिए हम जब, मैं फिर से कह रहा हूँ, हम लिखने बैठते हैं ना, हम कभी नहीं सोचते कि बीस पच्चीस साल बाद हमारी कोई फिल्म देखेगा, हम ये सब सोचते नहीं।
जी।
हमें अच्छी फिल्म, हमें मालूम है फिल्म बन जाएगी तो लाइफ लॉन्ग चलेगी, अच्छी बनी तो लाइफ लॉन्ग देखेंगे, नहीं बनी तो घटिया बनी तो बहुत सारे फैक्टर्स। राइटिंग इज द बेसिक. अगर अच्छी स्क्रिप्ट है तो डायरेक्टर को भी पसंद आएगी, प्रोड्यूसर को भी पसंद आएगी, फिर बनेगी भी, फिर उभर के भी आएगी और फिर पब्लिक को भी पसंद आएगी।
करेक्ट।
ऐसा हिसाब। सो एक एक लाइन, एक एक डायलॉग, दे शुड बी. अब अनुराग कश्यप की गैंग्स ऑफ वासेपुर थी, लेकिन अनुराग कश्यप ने नो स्मोकिंग जैसी वाहियात फिल्म लिखी है ना, जिसका हमें एक भी लाइन याद नहीं है, कुछ भी याद नहीं है, कुछ भी याद नहीं है।
जी। हाँ। हम्म
लेकिन गैंग्स ऑफ वासेपुर क्यों याद है? क्योंकि बैठे वो लोग ने कैरेक्टर जमा दिया, उसके अंदर आगे कर लिया, है ना।
हम्म।
तो ऐसा होता है। तो एक ही राइटर ने ये भी लिखा है, वो भी लिखा है, how do you explain that?
Correct.
ये ऐसा है,
तो बिल्कुल सर, हमने मतलब scripting के अलग-अलग पॉइंट ऑफ व्यूज़ को जाना। आपने ये बताया कि राइटिंग कैसे करनी चाहिए, कैसे सही ढंग है। इसमें मुझे एक आ, बात ये समझ में आती है कि देख, आज जो आज का एक सिनेरियो मैं देख रहा हूँ, पहले तो बहुत कम राइटर्स हुआ करते थे और अपने काम को बिल्कुल पूजा की तरह लेते थे और बहुत समय देते थे। मतलब मैं आपका भी कहूँ कि इकबाल के बाद Rustom आपने बनाई और बीच में एक दशक का पूरा समय लगा उसमें, मतलब बहुत एक लंबा टाइम पीरियड आपने ले लिया। आजकल जो राइटर्स आ रहे हैं, रजिस्टर्ड तो बहुत हैं, लेकिन एक राइटर बनने का पैमाना क्या है? क्योंकि बाकी सब हम फील्ड में देखते हैं कि इसकी डिग्री कर ली, ये डॉक्टरेट हो गए, वो इंजीनियर हो गए। राइटर्स अपने आप को समझ लेते हैं कि हमने मतलब क्या कोर्स कर लेंगे तो राइटर हो जाएंगे, या एक पैमाना क्या है?
कोई नहीं, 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 ढंग, ढंग का स्क्रीन पर लिख के आओ, वही पैमाना है।
जी।
स्क्रीन पर लिख के लाओ, पढ़ाओ हमको, दिखाओ क्या है, वही पैमाना है।
हाँ। ओके।
हाँ, लिखना है, और वो भी जिंदगी में पहला ड्राफ्ट है, फिर writing is rewriting, you know, एक बार, लेकिन दम कितना है वो पहले ड्राफ्ट से अंदाजा आ जाता है हमें कि भाई कहानी में इनकी स्क्रीन प्ले में screenplay is the key.
okay. जी।
तो उसके लिए कोई पैमाना लिख के लाना है। कोर्स करने, कोर्स करे तो अच्छा ही है, उनको मूलभूत तरीके समझ में आ जाएंगे तो काम आसान हो जाएगा, you know, कि भाई ऐसे लिखना, ये करना, ये सिस्टम है।
जी। जी। हम्म।
बेसिक्स तो सबको आना ही चाहिए। उसके अलावा क्या है, कुछ नहीं, लिख के लाओ, बस वही पैमाना है, लिखना है, बस लिखना है।
ओके। ज़्यादातर हम देखते हैं सर राइटर्स को scripting में कंक्लूजन में जो एंडिंग पार्ट है उसमें बड़ी दिक्कत आती है।
किसने बोला?
आ, मतलब काफ़ी लोग ऐसे हैं कि कहानी लिखना शुरू करते हैं, जैसे कुछ राइटर्स, आ, मेरे पास भी कुछ ऐसे जो स्टूडेंट लेवल पर जो राइटर्स हैं, जो बच्चे सीख रहे हैं अभी, वो आते हैं तो वो कहते हैं कि सर हमने मतलब यहाँ तक कहानी लिखी है, अब इसके आगे क्या करें या कंक्लूड कैसे करें या एंडिंग में क्या एक हम लेकर आएँ।
हाँ, हाँ। ना तो उसका रीज़न है कि उन्होंने जो स्टोरी सिलेक्ट की है ना, That is not, उसमें इतना मीट नहीं है कि दो घंटे तक सस्टेन कर सके।
जी। हम्म। ओके।
आज हमारे पास कई लोग आते हैं कि सर फलाने पे बायोपिक बना, रामानुजन पे फॉर एग्जांपल मैथमेटिशियन थे, रामानुजन पे बायोपिक बनानी है, आप लिखोगे?
हाँ।
ऐसे नहीं लिखूंगा। सर क्यों नहीं लिखोगे? ऐसे जी he was a mathematician, है ना, विजुअली कुछ एक्साइटिंग नहीं है मेरी लाइफ में, है ना।
जी। हम्म।
और वही हुआ जब इन्होंने शकुंतला देवी पे बनाई, मुंह के बल गिर गए।
हम्म।
सी विजुअली कुछ होना चाहिए ना, आप विजुअली क्या है, क्या दिखा दोगे? अभी अभिनव बिंद्रा स्पोर्ट्समैन पे फिल्म बना रहे हैं, अब कोई आया था मेरे, I mean कोई बोला कि इन पे कैसी, आप, मुझे मेरा ओपिनियन है कि मुझे मज़ा नहीं आएगा इसमें शूटिंग में, visually unless you are shooting a person, है ना, I don't see excitement.
हाँ। जी। हाँ। Okay.
So क्या होता है ना, the subject आप ऐसा चुनो कि इसमें इनफ मीट लगे आपको, या इसको मैं दो घंटे तक, वो अनुभव से आता है।
हम्म। बिल्कुल।
कई लोग शुरू कर लेते हैं, you know, फिर बोलते हैं, तो फिर अगर शुरू करके अगर आप आधे घंटे में अटक गए तो फिर उसको आधे घंटे की फिल्म बनाओ, है ना, पहले देखो कहाँ तक जा सकती है।
हाँ। हम्म।
कंक्लूजन की बात रही कि कंक्लूजन में अटकना हो, ऐसा नहीं होता है। फिल्म जब लिखना बैठते हो तो सबसे पहले उसका कंक्लूजन डिसाइड करना है आपको।
हम्म। हम्म।
सबसे पहले उसका कंक्लूजन, मतलब आपका जो वन लाइन है कि मेरे हीरो ने तय किया है कि वो साइकिल पे लद्दाख जाएगा, अब लद्दाख आपका गोल हो गया, अब उसको यहाँ से साइकिल पे भोपाल से निकला है वो, अब क्या क्या बीच में बाधाएं आएगी, ये आपकी कहानी है।
हाँ। हम्म। करेक्ट।
अब लद्दाख पहुंचा कि नहीं पहुंचा, ये आपका कंक्लूजन है, खत्म हो गई बात। एज सिंपल एज कि भाई एक आदमी है, एक ही टांग है, वो सोचा माउंट एवरेस्ट पे जाऊंगा, वो माउंट एवरेस्ट फतेह करनी है।
हाँ।
अब उसका जर्नी है, अब वो बीच में रोड़े आएंगे, तकलीफ होगी, जाएगा नहीं जाएगा ये आपका कन-, अब माउंट एवरेस्ट पे पहुंचना आपकी फिल्म का कंक्लूजन है।
बिल्कुल। जी जी।
अब कैसे पहुंचेगा वो आपके हाथ में, पहुंचा उसको। और सीधा सीधा चल के, ऐसा नहीं कि चल के जा रहा है, अब बीच में क्या हुआ है ना, what happened, जा पाया नहीं पाया, पैसे कैसे इकट्ठे किए, परमिशन नहीं, जितनी ज़्यादा बाधाएं आएगी उतनी आपकी स्टोरी ज़्यादा मजबूत बनेगी।
हाँ। हाँ। हम्म। बिल्कुल।
हीरो के गोल में, लक्ष्य में जितनी ज़्यादा बाधा आएगी उतना उसका हीरोइज्म बाहर दिखाई देगा।
हाँ। जी। हाँ।
हीरोइज्म दिखाई देगा तो आपकी कहानी बनेगी। और जितना, जितनी ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट उतनी बड़ी कहानी, जितनी बड़ी कॉन्फ्लिक्ट उतनी बड़ी कहानी। समझ रहे हो आप? लगान में जीवन मृत्यु का टाइम था, I mean वो सवाल था कि भाई या तो तीन साल का लगान भरो या आ, क्रिकेट मैच खेलो।
हम्म। तो वो मोटिव बहुत बड़ा हो गया।
वही तो आपका लक्ष्य बड़ा होना चाहिए।
हाँ।
फिर ऐसा नहीं है कि अभी अब आप कितना उसको हिसाब, और वो भी लक्ष्य आपके हिसाब से लक्ष्य बड़ा। अब कोई बोलेगा सर मैंने एक स्टोरी सोची कि एक बंदा है वो प्रपोज करना चाहता है, लेकिन उसको है ना एक स्पेशल हो सक, ये बोलते बोलते बोल रहा हूँ तो <laughs> बोला उसको लेकिन एक स्पेशल फूल देना है, गुलाब देना है।
जी।
वो कहाँ मिलता है? वो हिमालय में मिलता है।
हम्म।
अच्छा तो वो गुलाब लेने जाएगा। तो ये है, अब ये मैंने बोला तो ये मुझे फनी लग रहा है, है ना?
जी।
तो ये भी एक कहानी है कि भाई मैं उसको प्रपोज कुछ स्पेशल तरीके से प्रपोज करूंगा या कुछ स्पेशल करूंगा मैं उसके लिए।
बिल्कुल। हाँ। हम्म हम्म,
तो he is doing, he wants to do something special for his woman.
Okay.
तो ये भी एक कहानी है। वो कैसे करेगा स्पेशल? तो दिमाग लगाएगा। अब हो सकता है उसके दो अतरंगी दोस्त है, वो उसको ऐसे सजेशन दे जो बहुत फनी लगे सुनने वाले को, बोले तू एक काम कर, तेरी टट्टी को पार्सल करके उसकी अंगूठी में डाल के दे उसको, ऐसा एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ मैं।
बिल्कुल। हाँ। हम्म हम्म, बिल्कुल।
तो let your imagination run wild के कि तुम्हारा जो दोस्त का कैरेक्टर वो क्या आपको नसीहत है, वो इडियट आदमी है, he is obsessed with all this below the belt humour and all that, तो ही इज ऑब्सेस्ड.
ओके। हाँ। हम्म
बोला तेरे आँख का आंसू, तेरा खून लेकर वो बना दे कुछ और उससे उनकी सो, तो अब बोला नहीं कुछ अलग करना है, कुछ अलग करना है ना।
हम्म हम्म, बिल्कुल। हाँ।
अब कोई हीरो सोचेगा कुछ अलग, और अलग करके फिर लास्ट में दो चीज़ हो सकती है, एक तो अलग होके वो हीरोइन इंप्रेस हो जाए, जो जिसको कर रहा है वो इंप्रेस हो जाएगी, या तो उसका पोपट एंटी क्लाइमैक्स हो जाएगा, है ना।
हम्म। हाँ। हम्म।
तो ये ये भी हो सकता है। तो वो आपकी स्टोरी में क्या है, अब आपको स्टोरी में ट्विस्ट लाना है तो हो सकता है एंटी क्लाइमैक्स हो गया है ना, लेकिन वो जा बोला नहीं मुझे ये सब चीज़ों में इंटरेस्ट नहीं, बकवास मत करो यार, है ना।
हाँ। जी। हाँ।
वो मुड़ के एकदम मायूस हो गया, वो जा रहा है, मतलब इसने पूरी हमने फिल्म में मेहनत की कि चलो हिमालय से एक जड़ी बूटी वो लेके आता हूँ इसको इम्प्रेस करने के लिए, ना क्या बोलते हैं उसको, ये कोई समझे कस्तूरी, वो वो लेके आता हूँ मैं, है ना।
जी जी। हाँ। जी। हाँ जी।
ये मर मरा के उसने आपने स्ट्रगल दिखाया, गया हिरन विरन के पीछे गया, ये किया वो किया, कस्तूरी लेके आया, फिर उसको कस्तूरी दी उसने, तो ये सब बकवास मत करो मेरे साथ, मुझे पसंद ये लो लगाओ। अब ये मायूस हो गया, मुड़ के चलने लगा।
जी।
तो बोले तो अब लड़की का लास्ट डायलॉग है, तो तुमको समझ में नहीं आएगा, ये सब की ज़रूरत नहीं है मुझे, ऑल I मतलब तुमको अभी तक समझ में नहीं आ रहा है कि I really like you, ऐसा कुछ बोलता ट्विस्ट आ गया ना।
हम्म। ट्विस्ट आ गया एक।
तो ये करने का तरीका है ये सब,
सही बात है, वो जिस तरह से कहानी को किस तरह से प्रस्तुत करना है।
ऐसे यही है और क्या है ना, और क्या है ये सब बहुत सिंपल चीज़ है।
बट सही।
कहानी कहानी बांध के रख, कोई भी एक, एक इंसिडेंट भी, कोई Some people are natural story tellers, तो कोई आदमी ऐसी कहानी बता रहा है ना, बोरिंग सब्जेक्ट भी है, लेकिन जब वो बताने का तरीका होता है ना, तो अपने को लगता है साला सुनते रहे।
हाँ। हम्म। हाँ।
फिर when you realise यार साले कौन, अच्छा ऐसा <laughs> तो बोरिंग सब्जेक्ट है ये, अच्छा अच्छा,
मतलब जैसे इस समय अभी हमको लग रहा है आपको सुनकर। <laughs> नहीं नहीं, बोरिंग नहीं, बड़ा इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, फिर भी आपके मुंह से तो हर शब्द बड़ा अच्छा लग रहा है सुनने में।
अरे क्या बात है ना, ना, तो कहने का मतलब हाँ, तो ऐसा होता है फ्लेयर फॉर स्टोरी टेलिंग हो, होना चाहिए।
आ, जी।
अभी मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ, बरसों पहले की बात है, एक नाम नहीं लेंगे, तो एक हमारे प्रोड्यूसर साहब थे, बोले यार तू नरेशन बढ़िया देता है यार, उन्होंने फलाने, और उन्होंने एक बड़े डायरेक्टर का नाम लिया, साला उसको मैंने साइन किया, मतलब जाके ये हीरो को नरेशन सुना, तो ऐसे ऐसे सुना रहे बैठे हैं, तो ऐसे सुना रहे मन में बुद्ध, तो फिर वो वहाँ से आया, तो वो चला गया, फिर वो आया, वो गया, वहाँ से गया तो उसने बोला गोली मार दी, और उन्होंने बोला क्या बोल रहा है सुनाई दे, तो हीरो सो गया उसकी सुनते सुनते, तो ये सो गया, तो बोला क्या लगता है हीरो सो गया, तो उठ के चला गया वो।
हाँ। हाँ। जी। जी। हाँ। जी।
तो आप स्टोरी टेलिंग का एक क्राफ्ट है ना, आप एक्साइटमेंट के साथ ये वो ना, कुछ लोग हाँ, तो इस स्टोरी टेलिंग का क्राफ्ट है, कुछ लोगों को कंसेप्ट कर ले वो समझा नहीं पाते।
जी। सही। हाँ।
ऑफकोर्स कायदे से तो स्क्रिप्ट पढ़नी चाहिए, पर इन लोग के पास भी स्क्रिप्ट नहीं है, इनके पास एक थॉट है।
बिल्कुल। हाँ।
बोला सर मैं आपको एक आइडिया सुना, बोला सुनाओ, तो क्या हुआ ना सर, वो आया तो गई, तो वहाँ से वो आ गई, उसको रोने लगे, तो भागी, भागी तो उसको बाप आ गया उसका, बोले क्या बोल रहा है, क्या है, कोई स्टोरी है क्या पागल है? बोले ऐसा होता है, तरीका होता है सबका, सब
वास्तविकता है, सही। मतलब खुद में एनर्जी नहीं तो कैसे सामने वाले में देखेंगे।
बात एनर्जी की नहीं, उसको लगता है ये मेरा तरीका है। वो, उसने इससे पहले दस फिल्में बनाई भी है, मैं सुना है शाहरुख साहब ने गया था ना इनके बारे में, यश जी के बारे में, वो दिलवाले दुल्हनिया की किसी की कहानी सुनने के बाद सुनाओ क्या है, तो वो आधे वो झप्पी पाती वो रोने लगती है, तो वो लोग तो बड़ा प्यार करते।
हाँ। बिल्कुल।
शाहरुख बोला मुझे समझ में आया, मैं कहा मैं फिल्म कर लूंगा आपकी, जब तक है जान फिल्म की बात कर रहा था, तो यश जी लास्ट अभी हो गया, उनके ऐसे सुना दिया, तो वो आया गाड़ी बोले तो वो तो पाँच पाँच झप्पी पाले तो रोने लगे, तो कहानी सुना दी शाहरुख बाबू मुझको समझ में नहीं आया, लेकिन मैं चलो कर लेते हैं यार, <laughs> तो जब तक है जान की कहानी थी, तो ऐसा होता है सबका अपना।
हम्म। हाँ। बढ़िया सर। तो आप सर ये कहानी सुनाने वाले आ, किस्से सुना रहे हैं, आपकी कहानियों में कोई सा ऐसा किस्सा रहा हो कि आपने कभी किसी को कहानी सुनाई और बड़ा मजेदार कोई किस्सा, इकबाल के साथ या Rustom के साथ या किसी और फिल्म के साथ,
मैंने किसी एक्टर को कहानी सुनाई हो,
एक्टर या कोई भी डायरेक्टर?
ऐसा कुछ याद तो नहीं आ रहा है मुझे।
जी।
मज़ेदार किस्से में तो, मज़ेदार में तो कुछ नहीं यार, नहीं ऐसा तो कुछ याद नहीं आ रहा है मुझे यार।
मतलब बड़ा सिंपलिस्टिक हो गया क्या? मतलब नॉर्मली आपने कहानी सुनाई, वो पसंद आई और जी।
क्या ना ना इतना आसान भी नहीं होता प्रोसेस, बहुत सारे होते हैं उनको पसंद आई लेकिन मुझे उनकी शक्ल पसंद नहीं है तो मैं बोलूँगा इनके साथ काम नहीं करना, ऐसा भी हुआ है।
अच्छा जी जी।
उनका एटीट्यूड पसंद नहीं आया, बोला अरे विपुल भाई कर लेंगे आप यार, चलो साइनिंग कर लो, तो मैं क्या साइनिंग का कॉन्ट्रैक्ट तो करो, अरे क्या कॉन्ट्रैक्ट वॉन्ट्रैक्ट होते हैं सर, मेरी ज़बान ही कॉन्ट्रैक्ट है सर, ए भाई इनको चेक दो एक दस लाख का, अरे भाई मेरे को ऐसे काम नहीं, जब कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं, एक सिस्टम होता है ना।
हम्म हम्म बिल्कुल।
हाँ एक बहुत इंटरेस्टिंग किस्सा सुनाता हूँ मैं तुमको, आगे नाम नहीं लूँगा क्योंकि अभी उनकी इज्जत नहीं उछालनी मुझे, पुराने लोग हैं।
अच्छा। <laughs> जी। हाँ।
मुझे एक बहुत बड़े डायरेक्टर साहब ने बुलाया, प्रोड्यूसर डायरेक्टर, बोला हमारे लिए स्क्रिप्ट लिखो आफ्टर Rustom, है ना।
जी।
आ, मैंने कहा नहीं मैं आया हूँ हूँ आउट ऑफ रिस्पेक्ट आपकी इज्जत करता हूँ, लेकिन मैं आपकी फिल्म तो लिखूंगा नहीं। वो क्यों नहीं लिखोगे? तो वो उस, उनकी ये शर्त थी कि स्क्रीन प्ले आपको लिखते हैं, स्टोरी मेरी होगी। बोले आप तो अस्सी के दशक में अटक गए हो। मैंने कहा है ना, गए हो जो आप करते थे तब।
है ना, आप वहीं उठे।
बोला तो क्या हुआ, मैंने तो ग्यारह हिट फिल्में दी है, बारह ऐसे वो दी होगी सर।
हम्म।
आज के ज़माने आपकी मैंने लास्ट तीन पिक्चर देखी है, बहुत ही वाहियात और घटिया है, यू नो, तो आज you have lost sync with other sync.
हाँ।
बोला अच्छा ऐसा है, ओके। एक उन्होंने बुलाया, वो पप्पू भाई को बुलाओ, तो एक पप्पू भाई उनके प्रोडक्शन मैनेजर थे, वो आए, बोला पप्पू भाई, और वो सरकास्टिक टोन में, पप्पू भाई ये विपुल जी नाम तो सुना है, Rustom बहुत बड़ा राइटर है, अभी आए हमारी ऑफिस में, हमने आपको याद है ना?
जी। हाँ।
बोला हाँ मैंने कोऑर्डिनेट किया था।
जी।
अब ये बोल रहे हैं हमारे लिए काम नहीं करेंगे क्योंकि हम रिडंडेंट हो गए हैं, पर कोई बात नहीं, एक काम करो इनको है ना एक लाख का चेक दे दो।
हम्म। हम्म।
मतलब किस लिए चेक दे रहे हो आप मुझे एक लाख का? नहीं आप इतने बड़े राइटर हो, हमारी ऑफिस तक आए तो हम आपको खाली हाथ नहीं जाने देंगे।
हम्म।
ऐसे नहीं, उसकी तो फीस मेरी दो लाख रुपए है, है ना, उसके तो मैं दो लाख लेता हूँ।
<laughs> जी।
तो मेरी तरफ देखा, ठीक है वो भाई दो लाख का चेक दो। हाँ लिया चेक, मैंने डाल दिया, क्लियर कर दिया मैंने। <laughs> तो ये वो होशियारी मारा तो हम भी मार सकते हैं। हाँ, तो बोला हाँ ये बड़े राइटर साहब है, आए हैं तो इनको एक लाख का चेक।
सही बात है वो। हाँ।
मैं कहा नहीं नहीं उसके, उसके लिए तो मेरा दो लाख फीस है। मैंने कहा ठीक है दो लाख का बना दो। <laughs> वो
तो वो ब- उस मतलब ईंट का जवाब पत्थर से वाली बात है।
सवाल ही नहीं, सवाल ही नहीं।
बिल्कुल।
बोला ये हाँ
अच्छा सर, आपके साथ तो ऐसा हो जाता होगा, मतलब आपने अपने आप को इतना डेवलप भी किया है और एक तो मुझे लगता है वो नेवी बैकग्राउंड का भी असर है, जो एक मतलब रिस्पेक्ट वाली बात है या खुद जो वो एक एटीट्यूड, जो पॉजिटिव एटीट्यूड है।
हो सकता है।
लेकिन जो कई ऐसे राइटर हैं बेचारे, वो अपनी हक की बात नहीं रख सकते। आज हम देख रहे हैं राइटर्स की जो स्थिति है वो ऐसी हो गई कि बड़ा नेग्लेक्ट कर दिया जाता है।
नहीं, उसका रीज़न ये भी है कि नहीं होता है मेरे पास साथ भी बहुत बहुत इंटरेस्टिंग इंसिडेंट है, उसमें मैं नाम लेके आपको बताऊंगा।
अच्छा।
हक की एक तो आपको आपके क्राफ्ट पे कॉन्फिडेंस होना चाहिए, बराबर।
हम्म।
दूसरा, मेरे काम की कीमत मैं तय करूंगा, तुम कौन होते हो?
हाँ।
और वो मुझे कोई बोला कि आप पहली बार, आप फर्स्ट टाइमर हो तो इतना ही देंगे। मैं बोला क्यों नहीं इतना देंगे, नहीं देना जाओ, मैं इतना लूंगा, आपकी औकात है क्या? बोला नहीं पहली बार, मैं पहली बार आखिरी बार से क्या होता है, आपको मेरी स्क्रिप्ट चाहिए ना तो इतनी मेरी इतनी कीमत है। हाँ मैं दो पाँच परसेंट निगोशिएट कर सकता हूँ, लेकिन आप अगर बोलोगे कि मैं अगर एक करोड़ मांग रहा हूँ, आप बोलोगे हम पाँच लाख देंगे क्योंकि आप पहली बार आए हो, मतलब जाओ।
हम्म, हम्म,
So the coming to the point कि हम जैसे सलीम जावेद साहब की बात करते थे, जंजीर फिल्म में उनको क्रेडिट नहीं मिला था राइटर का, तो उनको बड़ा गुस्सा आया।
हम्म। जी। हम्म, हम्म, हाँ।
और उस ज़माने में नॉर्म नहीं बोला हमारा पोस्टर पे नाम क्यों नहीं है, तो नहीं लिखा उन्होंने।
हम्म, हम्म।
प्रकाश मेहरा साहब बोले नहीं नहीं वो राइटिंग डिपार्टमेंट लिखी तो इन्होंने थी।
हाँ। सही बात है।
तो बोले ठीक है, ये लोग ने क्या किया, एक पेंटर को पकड़ा, एक स्टेंसिल बनाई और अंधेरी सॉरी अपना बांद्रा से लेकर टाउन तक जहां जहां पोस्टर लगे थे जंजीर के, एक सीढ़ी लेके गए, बोला छापो इधर, रिटर्न बाय सलीम जावेद।
हाँ। <laughs> सही बात है।
हर पोस्ट, मतलब कहने का मतलब हम अपने हक के लिए लड़के हम अपना सोल्यूशन कर लेंगे, और बिकॉज हम लोग क्रिएटिव लोग हैं, हम तो दो कदम आगे जाके करेंगे कि मतलब आम आदमी तो क्या कोर्ट कचहरी ये वो, हम, हम, हम अपने हिसाब से ही।
हाँ। जी। आगे आगे। हाँ।
और जब से ये सोशल मीडिया आ जाएगा आ गया ना, किसी की ज़िंदगी झंड करना बहुत आसान हो गया है।
हम्म, हम्म, सही बात है।
हम, और हम तो again we I am saying we are creative people, तो हम छोड़ेंगे थोड़ी, तो हम ईंट का जवाब पत्थर से, ये फैक्ट है, हम छोड़ेंगे नहीं किसी को, है ना, कोई बदतमीजी करेगा हमारे साथ तो।
वही। हम्म। ये सही है। सही बात है सर।
तो ये है, तो हाँ हुआ है हमारे साथ, ऐसा हुआ है, लेकिन हमने अपना सोल्यूशन निकाल दिया।
हाँ। ठीक है।
और फिर और ज़रूरी क्यों है ऐसा बताना, और मैं सबको बताता हूँ ताकि एक दहशत भी हो जाए इनके यार इससे और ऑफकोर्स बात तो फैली गई, इंडस्ट्री बहुत छोटी है हमारी, तो बात फैल भी, मैं सबको मेरे सर्कल में बताता हूँ, तो बोलेगा यार, तो फिर एक है ना एग्जाम्पल से हो गया, इसके साथ पंगा मत लो यार, है ना, हो जाता है ऐसे।
हाँ। हम्म। हाँ। सही। हाँ। हम्म। सही, और बाकी फिर काम तो दिखता ही है।
काम तो दिखता ही है।
सही बात है।
और सी ऐसे लोगों का कुछ होता भी नहीं है। वो आदमी का क्या हुआ जो मेरी फिल्म बिगाड़ दी इन लोगों ने बत्ती को, उसकी जो प्रोड्यूसर है जेल में गई है ना फॉर इकोनॉमिक ऑफेंस में, डायरेक्टर घर पे बैठे हैं, है ना, वो, है, क्या बोलेंगे उनको यार।
हाँ। हम्म हम्म, हाँ। हाँ। हम्म। हम्म। सही बात।
हाँ, तो ये ही मतलब आदमी ही गलत है ना, आपको क्रिएटिविटी है नहीं, आप कुछ नहीं, आपका ट्रेड अलग है, आप ये कर रहे हो, कुछ नहीं होता ऐसे लोगों का।
हम्म हाँ।
लॉन्ग रन, लॉन्ग रन में पैकअप ही हो जाता है, ऐसा है।
सही। हाँ। कई चीज़ें हैं सर। बाकी किस्से तो आपने सुनाए भी, उनको सुनकर हंसी भी आई, पर एक विडंबना वाली बात है कि हमें अपने हक की लड़ाई को इतना आज तक लड़ना पड़ रहा है।
नहीं वो तो सबको लड़ना ही पड़ता है ना, अपने हक के लिए सब, कोई और थोड़ी लड़ने वाला है, आप ही को लड़ना पड़ेगा।
भाई। हाँ।
सी देखो क्या है ना, कोर्ट बोर्ड के लिए वकील बहुत चार्ज करते हैं, है ना, contract, contracts are all one sided, है ना।
जी। हाँ।
मैं तो सबको बोलता हूँ आपको जो लिखना है लिख लो, लेकिन मुझसे गलत मत करना, क्योंकि ये जो भी लिखा है फिर एक तरफ हो जाएगा, मैं किसी भी हद तक जाऊंगा मेरा हक वो करने के लिए।
हम्म। हाँ। बिल्कुल। हाँ।
तो एक छाप पड़ गई, और मैं पहले दिन से एक छाप बनाई है मैंने।
सही। जी।
लोग बोलते हैं ना कि कॉर्पोरेट करके, कॉर्पोरेट वॉर्पोरेट कुछ नहीं, हमें हमारे काम पे भरोसा है, ये टर्म से हाँ I am flexible, है ना, कुछ चीज़ों में फ्लेक्सिबल हूँ, उन्नीस बीस भी होता है बजट, वो कोई बड़ी बात नहीं है।
हाँ। हाँ। हम्म हम्म,
मर्दों की तरह काम करो, ये मेरा एक कहावत है कि मर्दों की तरह काम करो, है ना, जो भी है साहब।
हाँ। सही।
तो इन लोगों ने बत्ती गुल मीटर में बहुत बेवकूफ़ियाँ की थी, तो सुपड़ा साफ हो गया ना उन लोग का, बहुत बेवकूफ़ी की थी इन लोगों ने, तो इडियट लोग हैं।
हम्म हम्म, बिल्कुल।
उन्होंने तो मुझे जब ये हमारे सेटलमेंट्स वगैरह हुए तो कॉन्ट्रैक्ट में ये भी लिखवाया था कि आप इसका जिक्र किसी को नहीं करोगे।
हाँ।
मैं सबको कर रहा हूँ, अब मैं बोलता हूँ जो करना कर ले जा, लिखा था तो लिखा था।
हम्म।
<laughs> तो कॉन्ट्रैक्ट में इन लोगों ने ये भी, क्योंकि उनको पता है गलत किया था, उसमें लिखा था आप इसका बात का जिक्र किसी से नहीं करोगे। मैंने लिख ला वाला है तुझे, जब हमारे रिटर्न कॉन्ट्रैक्ट तुम ऑनर नहीं कर पाते हो, तुम्हारा ये वन पेज का कॉन्ट्रैक्ट के सेटलमेंट में हम आपको इतने पैसे दे रहे हैं, लेकिन मेहरबानी करके ये बात किसी से आप नहीं करोगे।
हाँ। हाँ। हम्म
जब तुम हमारे चालीस पेज का कॉन्ट्रैक्ट ऑनर नहीं कर रहे हो, तुम हमारे तुम्हारे दो पेज का कॉन्ट्रैक्ट मैं क्यों ऑनर करूँ, है ना, सबको बताऊंगा मैंने कहा।
हम्म। जी।
<laughs> तो ऐसा होता है
बढ़िया है। ठंड बहुत बढ़ गई है सर।
ना ना कुछ खास नहीं ना ना हमारे तो बिल्कुल नहीं होती, बॉम्बे में कहाँ ठंड होती है, ये तो मस्त बहुत ज़्यादा नाइन्टी परसेंट।
अच्छा, आपके यहाँ ज़्यादा हो गई है? अच्छा, वहाँ पे ह्यूमिडिटी ज़्यादा होगी वो तालाब के किनारे की वजह से।
हाँ चलो नहीं समुंदर,
समुद्र, हाँ समुद्र की वजह से। तो भाई वो हमारे यहाँ तालाब है तो मुँह पे तबाल तालाब ही आता है भोपाल में।
हाँ सही है।
<laughs> तो बढ़िया।
भोपाल प्लेजेंट है, मज़ेदार है।
हाँ, मुंबई में कहाँ है सर आपका निवास?
आ, बोरीवली ईस्ट कहते हैं उसको, हाईवे पे ही है, बोरीवली ईस्ट कहलाता है।
अच्छा। बढ़िया। मुंबई तो सर फिल्मों की वजह से बहुत फेमस हो गया।
हाँ भोपाल में तो काफ़ी शूटिंग हो रहा है, भोपाल में काफ़ी शूटिंग हो रहा है।
धीरे धीरे भोपाल में भी आ रहा है ट्रेंड। हम्म। अच्छा, आप चाहेंगे भोपाल में कभी भविष्य में कुछ बनाना, कुछ मन में आया हो?
सब्जेक्ट की सी, हाँ कमिंग टू दैट पॉइंट, देखिए सब्जेक्ट की डिमांड, अभी जो कहानी है बत्ती गुल मीटर चालू, it was about a blackmailing lawyer और सिटी बेस्ड कहानी थी, बॉम्बे जैसा सिटी बेस्ड कहानी थी।
हाँ। हाँ। जी।
अब ये बेवकूफ़ लोग क्या है ना, वो सब्सिडी मिल रही है उत्तराखंड में, तो सब्सिडी के चक्कर में कहानी बदल के वहाँ चले गए।
हाँ। हम्म हम्म,
सी बेसिक्स, आप सब्सिडी के लिए आपकी कहानी वहाँ मत ले जाओ सब, है ना।
आप और ये लोग उन लोग में से थे, ये उन्होंने जो बाद में दो राइटर भी रखे है ना, नाम भी मुझे लेना नहीं है, ये लोग उनमें से थे तो जो डीएम के साथ, I mean CM से हाथ मिला लिया, डीएम से चाय पी ली तो उनको बड़ा अच्छा लगने लगा।
हम्म। हाँ।
तो ये वो सीएम के चले गए उत्तराखंड, सब्सिडी है।
हम्म।
कहानी अगर बॉम्बे बेस्ड है, there must be a reason ना why the writer, अगर होती उत्तराखंड के लायक होती तो मैंने उसको उत्तराखंड में लिखा होता।
बिल्कुल। जी।
यानी you are, कहानी अगर बॉम्बे बेस्ड है, एक को साइकोलॉजी ऑफ द कैरेक्टर ये सब उनके अक्ल ही नहीं है, तो वहाँ ले गए वो सब्सिडी के चक्कर में।
हम्म। हाँ।
अगर कहानी की रिक्वायरमेंट होगी स्मॉल टाउन की तो हम क्यों नहीं करेंगे इधर, लेकिन वो स्क्रिप्ट की रिक्वायरमेंट होनी चाहिए।
हाँ। हाँ।
मैं जो कहानी लिखूं उसकी रिक्वायरमेंट होनी चाहिए कि कोई मेरा कैरेक्टर है स्मॉल टाउन का है, है ना, वो उसका कोई एटीट्यूड है एक तरीके, तो मैं उसका यहाँ बेस करूंगा, otherwise what is the point.
हम्म। हाँ।
तो ये एग्जाम्पल था कि अगर आप कहीं की कहानी जस्ट सब्सिडी या किसी और कारण से कि भाई उधर मेरे मामा की कोठी है, उधर आई मीन मेरा जुगाड़ है, उधर भोपाल में शिफ्ट कर लेते हैं।
बिल्कुल। हाँ हाँ। हम्म हम्म, कहानी की डिमांड नहीं है वो।
अरे जब कहानी की में कोई ज़रूरत नहीं है, हाँ कहानी की डिमांड नहीं है तो क्या ज़रूरत है।
वही तो।
गैंग्स ऑफ वासेपुर, वासेपुर की कहानी है तो उधर दिखा, वो वासेपुर दिखाना पड़ा, धनबाद कोलफील्ड दिखाना पड़ा, वो बॉम्बे में थोड़ी कुछ कर सकते थे।
हाँ। जी। हम्म हम्म, नहीं कर सकते ना वो चीज़।
तो ऐसा होता है, ये उल्टा है, ये ऐसा हिसाब है।
सही है। वही।
सो कहानी की डिमांड होगी तो क्यों नहीं करें, हम तो पूरे हिंदुस्तान में शूट, अभी मैं वेस्ट बंगाल में शूटिंग करके आया ना, हम लोग अभी बंगाल में है कैप्सूल की अक्षय कुमार साहब की जो फिल्म है, अभी शूटिंग खत्म हुआ तीस तारीख को हमारा।
हाँ। हम्म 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 हम्म, हाँ उसके लिए सर बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको बिल्कुल।
हाँ thank you thank you.
और हाँ उम्मीद करते हैं बढ़िया सदी मतलब साल की पूरी हिट फिल्मों में रहे।
हाँ रहने वाली है ये, मुझे पूरे मुझे बहुत उम्मीद है इस फिल्म से।
हाँ क्या बताना सर इस फिल्म के बारे में कुछ बताइए ना।
ये कोल माइनिंग रेस्क्यू ड्रामा है, एक कोयले की खदान 1989 में ट्रू स्टोरी थी। जसवंत सिंह गिल साहब नाम के चीफ इंजीनियर थे, कोल इंडिया में काम करते थे।
ओके। हाँ।
तो एक कोयल माइन थी महावीर कोलरी, उसमें पानी भर जाता है, मतलब फ्लडिंग हो जाता है कुछ कारण सर।
ओके। हाँ।
साढ़े तीन सौ मजदूर थे, उसमें दो सौ दो सौ सत्तर समथिंग बाहर आ गए, और उन, जो लास्ट ग्रुप बाहर आया वो बच मर मर के बाहर आया, और उन्होंने देखा कि अभी कोई बचा नहीं, इतना पानी आ गया है अचानक के अंदर, और ये कोल माइन साढ़े तीन सौ फुट नीचे होती है, मतलब कोई बचा नहीं होगा सर, है ना।
जी। हाँ। हम्म हम्म
तो सबने गिव अप कर दिया कि ये जो इकहत्तर है वो गए।
हम्म
लेकिन एक सरदार जी इंजीनियर था, उनको कन्विक्शन था कि नहीं गए नहीं होंगे कुछ कर, है ना। लेकिन कैसे लोकेट, आप कोल माइंस इतनी फैली हुई है कि यहाँ से एंट्री है तो आपके तालाब के उस तरफ ने वो आपके सीएम हाउस, तो माइंस बहुत फैली हुई होती है, तो कैसे आप कम्युनिकेट कैसे करोगे, कोई कम्युनिकेशन है नहीं।
हम्म, ओके। हाँ हाँ हाँ। बिल्कुल।
तो ऊपर से दिमाग लगा के उन्होंने पहले तो उनको लोकेट किया, फिर लोकेट करने के बाद नीचे साढ़े तीन सौ फुट से एक एक करके सबको ऊपर लाए।
हाँ। हाँ।
ये कहानी है। तो that is the story, it's a coal mining rescue drama.
अच्छा। तो उसमें वो जो सरदार जी का आप जिक्र कर रहे हैं वो अक्षय कुमार जी ने उसका किरदार निभाया है।
हाँ, जसवंत सिंह गिल सर, वो आपको ऑनलाइन मिल जाएगा, जसवंत सिंह गिल का फर्स्ट लुक करके, तीन चार अलग अलग लुक है, लेकिन ऑफिशियल लुक आपको मिल जाएगा, है ना, जसवंत सिंह गिल का लुक वो ऑनलाइन है।
अच्छा और हाँ सर। हाँ हाँ। अच्छा। बिल्कुल सर। अच्छा सर जो आप कहानियाँ लिखते होंगे जैसे अभी हमने कैप्सूल की बात कर रहे हैं आपने सरदार जी की अभी वो लुक की बात करी अक्षय कुमार जी की तो जो आपने स्क्रिप्ट में लिखा है और जब वो पर्दे पे दिखता है डिफरेंस होता है बहुत ज़्यादा?
नहीं, वैसा ही होता है, वैसा ही होता है।
जैसा आपने सोचा था वैसा नहीं, कई बार वैसे ही होता है।
डायरेक्टर का काम है जो लिखा है उसको 20-25 परसेंट और एनहांस करना, उनके एक्सपीरियंस, उनके अनुभव से एंड ऑल that.
ओके। हाँ।
तो मेरे केस में तो जो लिखते हैं वही दिखता है पर्दे पे, उनसे बेटर ही दिखता है ना डायरेक्टर अपना।
वही दिखता है। हाँ हाँ।
सी देखिए इट्स साझा, अभी इसमें दो तीन सजेशन अक्षय कुमार साहब ने भी ऐसे दिए ना जिससे हमारी, देखो इनको इतना तजुर्बा है, है भले एक्टर लेकिन तीस चालीस साल से काम कर रहे हैं, तीस साल से, तो उनको भी तो तजुर्बा होता है ना, क्रिएटिव आदमी तो वो भी है।
अच्छा। हाँ। जी। हाँ। सर बिल्कुल सही बात है।
तो उन्होंने दो तीन ऐसे धांसू सजेशन दिए जिससे पूरी फिल्म उभर के आ गई।
हाँ।
ऐसा नहीं उन्होंने लिखा नहीं है, राइटर नहीं है, पर दो तीन जो सजेशन दिए, क्रेडिट तो मुझे मिलने वाला है, है ना।
बिल्कुल। जी। हम्म।
तो लोग बोलेंगे अरे विपुल ने क्या लिखा है, तो फैक्ट है कि दो तीन चीज़ें ऐसी छोटी मोटी है जो उन्होंने ऐसी डाल दी है कि उससे हमारी फिल्में उभर के आ गई।
हाँ। जी। हम्म।
तो उनका अनुभव, फिर डायरेक्टर साहब का अनुभव, डायरेक्टर साहब ने भी तीन चार सीन बोले कि विपुल इसको ऐसे मॉडिफाई करो, ये करो, वो करो, तो ऐसे करते करते उभर के आ जाता है।
बिल्कुल। हाँ। जी। मगर ये सभी चीज़ें सर बड़ी लिटिल बिट होती होंगी, जो मेन जो है बेस जो है वो तो वही स्क्रीन प्ले है जो आपने लिखा है, है ना?
हाँ, बे सी एक बहुत इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ, बरसों कोई नाम भूल रहा हूँ मैं, एक हॉलीवुड के डायरेक्टर थे, उनको ऑस्कर ऑस्कर मिला था, है ना, डायरेक्टर साहब को।
जी। जी।
तो डायरेक्टर साहब ऑस्कर की स्पीच में बोलने लगे कि देखिए मैं ना हर स्क्रिप्ट में मैं अपना टच देता हूँ, मैं हर स्क्रिप्ट में अपना स्पेशल टच देता हूँ।
हाँ। हाँ।
तो राइटर को बड़ा गुस्सा आ गया, उसने 120 कोरे पन्ने उनको मेल कर दिए, बोला ले अभी अपना टच दे इस पर, है ना।
जी। हाँ।
तो मतलब कुछ रेफरेंस पॉइंट नहीं है उस पर टच, तो कोरे पन्नों पे लिख के दो तब मानेंगे, है ना।
सही बात है। बिल्कुल।
तो आप लिखा लिखा है तो उसमें होशियारी कोई भी कर सकता है।
हाँ।
नहीं, ऑफकोर्स कई बार काम की बात हो जाती है, I am not demeaning my, एक क्रिएटिव प्रोसेस है, लेकिन ब्लैंक पेज पे करो ना अगर तुम्हारी औकात है तो 120 कोरे पन्ने पे कुछ करके दिखाओ, उस दिन हमसे बात करो, है ना।
सही बात है। बिल्कुल। हाँ। <laughs> सही बात। हाँ। बिल्कुल।
तो ये एक इंटरेस्टिंग कहानी है कि अब तेरा टच दे, ये कोरे पन्ने पे अपना टच दे के दिखा क्या बनता है तेरा, है ना।
जी।
तो डायरेक्टर साहब ने उसको ऐसा मैसेज भेजा था, राइटर साहब ने।
सही बात है सर। <laughs> नहीं नहीं, बड़ा अच्छा है, बड़ी इंटरेस्टिंग कहानियां भी आपकी लाइफ से बड़ी इंटरेस्टिंग है।
<laughs> हाँ
अच्छा, आप नेवी में रहे, उसका असर आपकी scripting में आता है?
हाँ,
क्योंकि Rustom तो उसमें बेस्ड थी, तो कुछ आपको मदद मिली हो?
नहीं असर नहीं है। हाँ हाँ, Rustom, see Rustom was the film about the navy, हाँ, तो एक अनुभव नेवी में तो था ही, चलो तो अपार्ट फ्रॉम द यूनिफॉर्म तजुर्बा भी तो बहुत हुआ ना मुझे।
बिल्कुल। वही।
मैं अब सत्रह अठारह साल की उम्र में हम बाहर गए और मैंने पूरे हिंदुस्तान के लोग आए, आई मीन हमारी ट्रेनिंग में दोस्ती हो गई, है ना, गाढ़ दोस्ती हो गई, जो कोई वाइजाग से, विशाखापट्टनम से, हमने उस उम्र, आज कितने लोग यहाँ से अंडमान निकोबार गए?
हम्म। हम्म। जी। बिल्कुल। हाँ।
कोई कोई गया अंडमान निकोबार?
नहीं, कोई नहीं गया होगा। गया कोई?
हाँ, तो अठारह साल की उम्र में हमारी पोस्टिंग अंडमान निकोबार हो गई। हमें तो पता ही नहीं था कि, और आम लोगों को नहीं पता कि साढ़े सात सौ टापुओं का द्वीप समूह है वो।
ओके।
साढ़े सात सौ में से सिर्फ पचपन पे भारतीय नौसेना जा सकती है और सिविलियंस तो सिर्फ पंद्रह बीस पे जा सकते हैं, फिर भी सात सौ टापू पे तो कोई नहीं जा सकता।
हाँ। सही।
जन पुरानी जनजातियां रहती है वहाँ, तो ये तो हिंदुस्तान का हिस्सा पता ही नहीं।
हम्म। सही बात है। हम तो वैसे ही सर भोपाल ही हम लोग वीआईपी के अलावा कहीं जा भी नहीं पाते।
लक्षद्वीप, अब अब ये अपना लक्षद्वीप आइलैंड्स, तो छोटी उम्र में मैंने हिंदुस्तान तो देख लिया, फिर दुनिया देख ली, मालदीव, मॉरिशस, मेडागास्कर, है ना, सीशेल्स, ये सारे इंडियन ओशन के जो आइलैंड्स है।
जी। हम्म। जी।
श्रीलंका में तो वो आईपीकेएफ ऑपरेशन में हम थे, सोमालिया में सिविल वॉर हो गई, इथोपिया में यूनाइटेड नेशंस के पीस कीपिंग मिशंस में, तो हमने छोटी उम्र में इतनी दुनिया देख ली, ऐसे ऐसे लोगों से मिले, और जिनसे मिलते कहानियाँ तो मिलती ही है।
हाँ हाँ हाँ। हम्म। जी जी। हाँ। हम्म।
बातें अभी जहाज में बैठे हैं, कोई बात करता है, अब उसमें कोई टाइम पास कहानियाँ भी होती है, कोई बोलता है कि हमारे गाँव में एक चुड़ैल थी, फिर उसका शादी हो गई है ना, एक आदमी था वो शादी करके चला गया उसका, लेकिन उसकी बीवी का भूत के साथ, तो ऐसी ऐसी कहानियाँ भी मिलती है हमको, टाइम पास होता है, तो उसमें कुछ काम का, तो सबके टोन टेनर you know, हरियाणवी बात करने का तरीका अलग, ए उरन आ जा, अरे उधर आ जा, तो बचपन से बोलते तू क्या कर लेगी, तू बावड़े, तो मतलब वो जो लैंग्वेज है किसी ना नॉर्मल आदमी ने नहीं सुनी होती है, जो आजकल चलो कि फिल्म, मैं तो उसी बचपन में सबके टोन टेनर स्टाइल वाइल सब मेरे को you know, तो एक मेरा माइंड खुल गया ना।
बिल्कुल। हाँ। जी। हाँ। हम्म। सही है। हाँ। हाँ। जी। हम्म हम्म। हाँ हाँ हाँ। हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
आप जितने ज़्यादा लोगों से मिलेंगे, जितने ज़्यादा लोगों के पास नेवी में सभी, अच्छा कोई किसान के बेटे थे, कोई ज़्यादातर तो रूरल बैकग्राउंड से आते थे, तो सबकी कहानियाँ, हम तो शहर के लोग हैं, है ना, तो उनकी कहानियाँ बहुत फैसिनेटिंग होती थी कि बंदा ट्रैक्टर से गिर गया, अब ट्रैक्टर से, मतलब उनकी जो जो हमने सोच भी नहीं सका था कि इमली के पेड़ से गिरा, ट्रैक्टर पे गिरा, उसका सिर, कहने वालों ऐसी ऐसी कहानी हमने तो सुना ही नहीं था, हमने तो पता ही नहीं होता है।
हाँ। हम्म। हाँ। हाँ। हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म, बिल्कुल।
तो ऐसी फिर बोला पीपल के पेड़ के नीचे है ना कभी वो लघु शंका नहीं करनी चाहिए, माता आ जाती है, भूत चढ़ जाता है, तो ये सब कहानी हमने तो सुनी नहीं थी।
हाँ। <laughs> वो भूत चढ़ जाता है। जी।
तो फिर बोला, मैं बोला पागल हो गया क्या, बोला तो बोला हाँ ऐसा होता है, है ना।
वही।
फिर, तो फिर हमने उसका प्रैंक किया था, मैं कहा अरे कुछ नहीं होता है, मैं करके दिखाता हूँ, तो हमने किया, और फिर रात को हमने एक्टिंग की कि मुझे माता चढ़ गई, तो वो, वो, फिर वो, वो मेरा भूत निकालने कर, बोले ऐसे हमने प्रैंक भी किए ऐसे, है ना, तो मजे भी लिए हैं।
हम्म। अच्छा। हाँ। पर हर सिविलाइजेशन में जाने से बड़ी अनुभव मिल जाता है और वो फिर एक राइटर को बड़ा काम आता हो।
एग्जैक्टली, है ना, ये वही तो काम आ रहा है, वरना क्या था हम।
वही तो। अच्छा, कल से मैं आपको देख रहा हूँ प्रोग्राम में भी, आप जब प्रोग्राम्स कोई सा भी होता है और खासतौर पर जो कल्चरल प्रोग्राम, तो आप बड़े हर चीज़ में बड़ा इंटरेस्ट लेकर आ, देख, और आपकी वो नज़रें दिखा देती हैं, जो आंखों की चमक है वो बता देती है कि अब इसमें से भी आप कुछ निकाल रहे हैं कि अगली फिल्म में ऐड करेंगे।
हाँ, मेरा शौक है ना। <laughs> वही होता है। अभी उस दिन कल इन्होंने एक लाइन बोली अपने आईपीएस ऑफिसर, तुम लोग थे क्या जो आईपीएस ऑफिसर ने कुछ बोल रहे थे, उन्होंने एक डायलॉग मारा कि आजकल के बच्चे ग्राम, कुछ ग्राम का बात करते हैं ना, गाँव का, हाँ, तो मैं ये लाइन मैं रख लेता हूँ, इसको मैं यूज़ करूँगा, मैंने मैडम को भी बोल दिया, तो ये लाइन तो मैंने कही मैं रख लेता हूँ, बहुत अच्छी लाइन है ना।
वो इंस्टाग्राम वाली बात। हाँ। हाँ। जी।
तो ऐसा सब मिलता रहता है।
अच्छी लाइन है, इंटरेस्टिंग है।
अभी ये भोपाल आया तो अभी एक लाइन मिली मुझे तो फ़ायदा हो गया ना मेरा, एक लाइन भी मिल जाती है तो फ़ायदा हो गया।
जी। बिल्कुल।
तो यार हमें तो मतलब कहने का मतलब यही, इसीलिए वी लव ट्रैवल ना, हमें ट्रैवलिंग का शौक है।
हाँ। सही।
अब दूसरों के खर्चे पे ट्रैवल तो बहुत अच्छी बात होती है, है ना, अपने खर्चों से तो होता ही है, लेकिन एक तकलीफ होती है, लेकिन अगर दूसरों के पैसों से हम आ रहे हैं तो इससे ज़्यादा मज़ा क्या है यार।
जी। हाँ। <laughs> सत्य वचन।
हाँ, दामाद बन के आए हम, you know, गाड़ी में आ रहे हैं, गाड़ी में आ रहे हैं, होटलों में रुके हैं, कोई टेंशन नहीं है हमारा।
हाँ।
तो यही जीवन है। तो आई लाइक दैट, है ना, हमें तो बहुत पसंद है ट्रैवलिंग, मुझे तो बहुत शौक है, है ना।
सही। हम्म। हम्म। अच्छा, अगर आपको देखें, आप बड़े अच्छे लंबे चौड़े हट्टे कट्टे और एकदम खूबसूरत, मतलब हैंडसम हैं आप और सुंदर फेस है।
<laughs>
घर वालों ने, आप राइटिंग में आ रहे थे या घर वालों में या किसी परिवार वालों ने सजेशन नहीं दिया एक्टिंग वगैरह में जाने?
अरे घर वालों के लिए तो घर की मुर्गी दाल बराबर, उनको तो बोला तू कहीं मत जा, तो तू किसी लायक नहीं है।
जी।
और सी एक्टिंग हाइट बॉडी से एक्टिंग नहीं होती, एक्टिंग भी तो आनी तो चाहिए ना, सीखना क्राफ्ट है ना वो।
हाँ। अच्छा। सही बात है। बिल्कुल।
तो मुझे तो मेरी काबिलियत बहुत पहले, मेरा एक ही एडवांटेज है लाइफ में, मुझे अपनी औकात बहुत बखूबी मालूम है।
हाँ।
मेरी औकात मैं क्या कर सकता हूँ ये तो मालूम ही है, और क्या नहीं कर सकता हूँ ये बहुत ज़्यादा मालूम है मुझे।
हम्म। <laughs> जी।
इसलिए मैं वो चीज़ में हाथ मारता ही नहीं। मैं जो चीज़ मुझे मालूम है कि ये नहीं कर सकता ना, वो मैं करता ही नहीं हूँ।
सही है। ओके।
मुझे मालूम है एक्टिंग करूंगा तो घर बार बिक जाएंगे मेरे।
हम्म।
I am not a good actor, है ना। हालांकि एक टाइप के रोल तो कोई भी कर सकता है, है ना। भाई कोई आगे पुलिस बनना, अभी ये मेरी फिल्म में भी कैप्सूल गिल में भी क्या है, Rustom में पहला सीन मेरा ही तो है अक्षय कुमार के साथ, कभी ध्यान से अगर आप देखो, है ना, तो उसका क्या, वो सब तो हम कर सकते हैं, वो अलग बात है।
हाँ। हाँ। जी जी जी।
प्रोफेशनली करना, हाँ, जिससे घर परिवार चलाना, वो अपने बस की बात नहीं है, है ना।
प्रोफेशनली करना बहुत। हाँ। <laughs> सही।
तो जो अपने काम नहीं है, जब मुझे मालूम है ना कि हम नहीं कर पाएंगे भाई, हमारी बस की बात नहीं।
हम्म। हाँ।
और हाइट बॉडी से थोड़ी, हमारे आदर्श नगर में मुंबई की गली में हर तीसरा लौंडा छः फुट का है, उससे क्या होता है?
सही। हाँ।
और भाई सब जिम जा रहे, सब स्टेरॉइड मार रहे उधर वाले, है ना।
वही।
वो बॉडी बॉडी बनाने से एक्टिंग होती तो सारे बॉडी बिल्डर एक्टर बन जाते हैं ना, ऐसा नहीं होता है।
सही। बिल्कुल सही बात है।
ऐसा एक्टिंग तो क्राफ्ट है एक, है ना।
बिल्कुल सही बात है सर।
भाई आर्नोल्ड श्वार्ज़ेनेगर बॉडी बिल्डर थे, लेकिन up, up to some extent पहले उन्होंने जो फिल्में की उनकी बॉडी के हिसाब से टर्मिनेटर, ये वो कोनान द बारबेरियन, तो लगता था वो बारबेरियन साढ़े छः फुट का ये मसल बसल, फिर वो करते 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 थोड़ा बहुत सीख जाता है आदमी और धीरे धीरे हो गया ना इंप्रूवमेंट तो आता है।
हाँ। हाँ। जी। बिल्कुल। वो इम्प्रूवमेंट आता जाता है समय के साथ साथ।
आप देखते हो धीरे धीरे ऑब्जर्व करते हो।
हाँ।
देखो ना, आपको याद है संजय दत्त साहब की पहली वो पहले वो एक विधाता फिल्म आई थी, उसमें एक रोने का अबू अबू, इतना गंदा रोए थे कि हम मजाक उड़ाते थे एटीज़ में उनका।
हाँ।
वो अबू अबू करते करते मुन्ना भाई बन गए यार, इतना धांसू एक्टर बन गए, है ना?
हाँ हाँ आज उनको कॉपी कर रहे हैं।
तो, तो वही बात है ना, तो स्टाइल है उनका, तो हो गया ना करते करते।
<laughs> सही बात।
पहले एक्टिंग कई लोगों को धीरे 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 आप अपना क्राफ्ट, आप देखो इनकी जर्नी, पहले एक्टिंग कैसे होती थी, मतलब ये लोग कैसे करते हैं, अब धीरे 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 वो लोग इवॉल्व हो जाते हैं।
हाँ। हाँ। हाँ, मतलब पहले जब देवानंद साहब की और राजकुमार साहब की वो सब, वो भी एक समय था।
वो सब नहीं, नहीं, मैं, हाँ, मैं, हाँ, सबका उससे पहले भी उन लोग फ्लॉप पिक्चर दी है, फिर उन्होंने एक स्टाइल पकड़ी।
और आज हाँ।
तब पहले सब एक्टर की एक अलग स्टाइल थी, मनोज कुमार जी की ऐसी, देव साहब की हम्म, थी, सबकी अपनी अपनी स्टाइल होती है तो लोगों को पसंद आता है, अपनी अपनी यूनिक स्टाइल बनाते हैं वो लोग, तो ऐसे ही होता है ना।
हाँ। सही बात। वही। अब बड़ा चेंज आता जा रहा है।
मैं आपको फॉरगेट एक्टिंग की बात कर रहा हूँ, अभी न्यूज़ एंकर में मेरी नज़रों में सबसे पॉपुलर आपने वो देखा है क्या, सनसनी करके आता है, जोर से देश है सनसनी, कितना स्टाइलिश है, मतलब मुझे तो बड़ा पसंद आता है वो नॉर्मल न्यूज़ एंकर।
हाँ हाँ बिल्कुल। जी।
अच्छा अभी तो ये मैं पंद्रह साल पहले की बात कर रहा हूँ, जहाँ न्यूज़ एंकर ऐसे बैठ के बात कर रहे थे ऐसे ऐसे ऐसे, उसमें एक बंदा आ रहा है लंबी चोटी ऐसा, मतलब चैन से सोना तो जाग जाइए।
हम्म हम्म। <laughs> जी नहीं नहीं बिल्कुल वो आ, बहुत सीनियर जर्नलिस्ट हैं।
वो ग्रेजुएट है, मतलब वो, मतलब ही हाँ, मतलब ये पढ़े लिखे है वो, हाँ, है ना, तो लेकिन एक स्टाइल है उन्होंने अपना बनाया, तो he was one of the pioneers.
बिल्कुल। हाँ।
और ऐसा कुछ सेंस उसी स्टाइल थी एक, तो पसंद आता है देखने का, हाँ, ऐसा है, यू नो।
बिल्कुल। सही बात है सर। हम्म, बिल्कुल सर।
सो अब देखो ये परफॉर्मिंग आर्ट्स है, ये जो चीज़ में अपना एक मुकाम, हर चीज़ में अपना एक मुकाम बनाने कुछ अलग। आज प्रोडक्ट जब होटल वाले होटल डालते हैं तो क्या अलग दूँ वो सोचते हैं ना, मैं क्या बनाऊँ भाई अलग, है ना।
हाँ। हम्म हम्म हम्म,
वड़ा पाव तो सब बनाते हैं, मैं पाव में वड़ा, मतलब पाव के बीच में वड़ा तो सब बनाते हैं, मैं वड़ा के अंदर पाव बनाता हूँ। फॉर एग्जाम्पल हमारे वहाँ आया रिवर्स वड़ा पाव <laughs> तो ये कुछ क्रिएटिविटी लाया ना कभी, लाओ, अब पसंद आया नहीं है, पसंद है बात की बात है, तो ऐसा होता है।
हाँ हाँ हाँ। सही बात है। बिल्कुल।
और कई लोग ये करने के चक्कर में दे री इन्वेंट द व्हील. भाई अब इडली तो इडली होगी ना, उस पर आप क्या कर लोगे, पानी पूरी पानी पूरी होगी तो, लेकिन अब हमारे गुजरात में निकले वोडका पानी पूरी, तो वो पानी पूरी के अंदर वोडका डाल के बारात में दी जाती है, तो उसमें मज़ा भी आता है, चखना भी हो जाता है एक झटके में, शॉर्ट्स डाल दे, वोडका डाला जाता है और पानी पूरी मरो पियो मरो।
हाँ। हम्म, अच्छा। ओके। <laughs> सही।
<laughs> तो ये सब होता है।
<laughs> तो बड़ा नहीं सही है सर, वो इवोल-, जो एवोल्यूशन है वो तो समय के साथ लगा ही हुआ है।
तो क्रिएटिविटी वाली हाँ, हाँ, करना ही है, करना ही है वो।
सर interview के इस, आ, क्योंकि हम अंतिम उसमें आ गए हैं पड़ाव पर, और यहाँ पर जो हम एक सेशन ले रहे हैं ये उन लोगों के लिए ले रहे हैं जो आजकल की जो, आ, जनरेशन और रील की जो दुनिया है, जिनका पेशेंस लेवल कम है और जो 15 सेकंड 1 मिनट में सब एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट चाहिए और पूरी नॉलेज चाहिए।
ठीक है। हम्म।
एक रैपिड फायर राउंड जिसे हम नाम देते हैं ज़रा रफ्तार से।
ओके।
आ, इसमें सर मैं आपके सामने एक सेंटेंस या एक शब्द बोलूँगा, उस पर आपका क्या एक रिएक्शन है आपकी लाइफ के अनुभव से, वो आप हमें एक शब्द में या एक सेंटेंस में आप दे सकते हैं।
हाँ। हाँ, चलो कोशिश करते हैं।
वैसे एक शब्द है पर आप उसको एलेबरेट करना चाहें तो एक सेंटेंस में दे सकते हैं।
हम्म।
पहला शब्द है नेवी, एक शब्द में।
इज्जत, इज्जत,
इस, क्या बात है। Second script writing,
passion,
Rustom,
fruits of passion, passion का नतीजा।
और आपकी फेवरेट, आ, क्योंकि हमने interview में भले बात नहीं करी है पर आपने मुझे बताया, इकबाल।
हाँ, इकबाल सबसे ईमानदार, मतलब इकबाल एक और फिल्म है, शॉर्ट फिल्म मुंबई वाराणसी एक्सप्रेस, ये मेरे सबसे ईमानदार का इकबाल तो क्योंकि पहली फिल्म तो हमेशा चाहिए होती है, है ना, लेकिन Mumbai Varanasi Express is my most honest work, है ना।
बिल्कुल जी, ओके, हम्म,
शॉर्ट फिल्म है 30 मिनट की, और मुझे ये मेरा ओपिनियन है, मतलब, अ, ऐसा नहीं है, मेरा ओपिनियन है, मुझे लगता है ये मैंने बहुत ही दिल से ईमानदारी से लिखी है मैंने, मैंने मुंबई हाँ, बहुत करीब है वो मुंबई वाराणसी एक्सप्रेस, उसको आप देखिएगा, यूट्यूब पे है, है ना।
हाँ वही तो आपके दिल के बड़े करीब है। अच्छा हाँ, तो वो जैसा आपने Rustom पे जो रिएक्शन करा, इकबाल पे क्या रिएक्शन होगा?
इकबाल फर्स्ट फिल्म, पहला बच्चा, पहला बच्चा,
पहला बच्चा, चलिए बिल्कुल। आ, इससे आगे बढ़ते हैं सर, फिल्म इंडस्ट्री, इस शब्द पे क्या रिएक्शन?
हाँ, क्रिएटिव बैंक्रप्सी,
आ, एक जो मेरा इसमें एक फेवरेट सवाल रहता है, हर बार व्यक्ति से पूछता हूँ, vipul k rawal।
आम आदमी,
आम तो नहीं है सर, हम लोगों के लिए तो बड़े खास हैं।
मतलब देखिए, ये देखिए मेरा aim was always to be a working writer, कि भाई राइटिंग करते अब मेरा जो हॉबी है वो मेरा प्रोफेशन बन जाए तो मैं परमानेंट वेकेशन पे हूँ मैं, मतलब मेरी हॉबी है लिखना और वो मेरा प्रोफेशन बन गया, <laughs> हो गया, खत्म हो गई बात, और क्या चाहिए मुझे, है ना।
जी। हम्म। जी। हाँ। जी।
तो ये हाँ, मेरी हॉबी मेरा प्रोफेशन बन गया, तो I am on a permanent vacation.
ओके। जी।
मतलब मैं कई बार मतलब वेकेशन से ब्रेक लेने के लिए लिखने बैठता हूँ मैं, मतलब मैं अय्याशी से ब्रेक लेने को मैं लिखने बैठता हूँ।
ओके। हम्म, हम्म।
लोग you know काम करने करने के लिए वो करते हैं, मैं मेरे रूटीन लाइफ से ब्रेक लेने के लेके मेरे प्रोफेशन के लिए काम करता हूँ।
हाँ।
तो ऐसा है मेरा यही है।
बिल्कुल
तो जिस दिन, ये मैं सबको कहना चाहूँगा, जिस दिन आपका हॉबी आपका प्रोफेशन बन गया ना, आपकी लाइफ सेट है, है ना।
सही है। हम्म।
मतलब by set I mean you are content एंड आपको क्या है, what have you got to do. तीन घंटा हम काम करते हैं, है ना, मुश्किल।
हाँ। बिल्कुल।
मैं, मैं, मेरा एक रूटीन है, मैं तो सुबह दस बजे मेरे डेस्क पे बैठता हूँ, दस से एक में लिखता हूँ मैं, फिर अगर मूड हुआ तो शाम को एक दो घंटा लिखता हूँ, है ना, बस बस दोपहर को खाना खा के थोड़ा नैप लेता हूँ मैं, या मेरा रीडिंग करता हूँ, शाम को मेरा कुछ वर्कआउट करना है तो वर्कआउट करता हूँ, या कोई मीटिंग्स, यूजुअली सेकंड हाफ में मीटिंग्स होती हैं, तो मेरा सेकंड हाफ में मीटिंग्स में जाता हूँ मैं।
हाँ, हाँ। हम्म, हम्म, हम्म। हाँ। जी। हाँ, हाँ। जी। हाँ, हाँ। Okay, okay.
That's my routine, बस और कुछ नहीं है, है ना।
ग्रेट।
ऐसा भी नहीं है अच्छा मेरे लिए हर दिन दिवाली हर दिन ईद है, मेरे को ऐसा नहीं कि आज वीकेंड है कि सैटरडे, मेरे लिए सैटरडे संडे, अच्छा कितने बजे की बात है, मेरे लिए मंडे भी संडे है, संडे भी मंडे है, अब मेरे लिए हर दिन कुछ नहीं।
हाँ। हाँ। मतलब समय में बांध के नहीं रखा है।
कब दैट इज द थिंग कि आप, मुझे इतना योग्य बनना था कि मुझे वक्त का गुलाम नहीं बनना था।
वही।
और टाइमिंग, कोई मुझे बोले कि इतने, कई बार क्या होता है ना, ऑफिस में जाना होता है, मैं एक बार या कई बार कुछ मीटिंग के लिए एक ही जगह पे एक ही टाइम पे बोला आज हम, आज मीटिंग है अपनी, डिस्कशन है, तो बस सुबह साढ़े नौ बजे निकलो, साढ़े दस बजे पहुंचो, फिर पूरा दिन काम करो, ये एक रूटीन है।
हम्म।
बोला सर कल भी बैठते हैं, दूसरा दिन बैठे साढ़े नौ बजे निकले, साढ़े दस बजे पहुंचे, मुझे तीसरा दिन मैंने मना कर दिया, नहीं नहीं बोला मैंने नौकरी नहीं कर रहा हूँ, मैं आऊँ, एक दिन का गैप दो मुझे, I will, मुझे ऐसा लगने लगा कि मैं नौकरी कर रहा हूँ, एक ही वक्त पे एक ही जगह पे जाके एक ही काम करना, ये मुझे नहीं पसंद है।
हाँ। हाँ। जी। वो नाइन टू फाइव जॉब में बन नहीं सकते।
हाँ वो नहीं, तो मैं दो बार दो दिन अगर कहीं गया ना तो फिर मैं ब्रेक ले लेता हूँ कि आई डोंट वांट दैट, ऐसा फीलिंग ना आए कि मैं नौकरी कर रहा हूँ, वो कम, तो मैं बोलूँगा दो दिन बाद अभी मीटिंग करेंगे कोई।
हाँ, सही है। हाँ, सही है।
और राइटिंग में ऐसी कोई इमरजेंसी नहीं होती है ना, जैसे वो डेंटिस्ट की लाइफ में इमरजेंसी नहीं होती ना, डॉक्टर भी है, लेकिन हमारी लाइफ हम जब लिख के देंगे तब आप बनाओगे, तब तक क्या कर लोगे, है ना।
हाँ। हम्म। <laughs> सही बात।
तो वो घाई प्रेशर में लेता नहीं।
बिल्कुल सर। हाँ।
ऑफकोर्स मैं तो बहुत ही फास्ट लिखता हूँ, तो प्रेशर दूसरे राइटर पे आता है कि अरे वो कंपेयर करते हैं, यार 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 विपुल भाई इतने पैसे लेते, तुम आधे पैसे में आ गए, लेकिन वो हमारा अब तक उन्होंने तीन फिल्म लिख दी होती।
हाँ। <laughs> जी।
<laughs> तो ये है कि professionally I am very this thing, competitive भी हूँ मैं, लेकिन मैं किसी को नीचा दिखा के ऊपर नहीं उठता, मैं अपने काम को रेज करता हूँ, आई रेज द बार.
ओके। हाँ। जी।
आप समझ रहे हो?
हाँ, हाँ, हाँ।
ऐसा भी नहीं है कि कोई अच्छा इसमें कोई टॉप का राइटर ना बॉटम, ऐसा नहीं होता है।
हम्म।
ये मेरा एक है कि प्रोफेशन में जिनके साथ काम करता हूँ उनकी आदत इतनी बिगाड़ दूँ मेरे प्रोफेशनलिज्म से कि उनको दूसरे के साथ मजा ही ना आए, कि वो बोलेंगे यार विपुल भाई के साथ ही काम करना है मेरे को, है ना।
हम्म। जी। हाँ, तो वो तो अपना एक आ, वहाँ पर नीड तैयार की है आपने पूरी,
हाँ हाँ, तो यार हाँ वो मैं प्रोफेशनली I am, मैं कभी, हाँ मैं कभी लेट नहीं होता, है ना, मुझे व्यसन नहीं करता मैं, नहीं गांजा मारता हूँ ना मैं सिगरेट पीता हूँ, अब तो मैंने शराब पहले पीता वो भी नहीं पीता, you no, तो मेरे कोई वो ओवरहेड्स ही नहीं है।
प्रोफेशनली अपने काम से मतलब। हाँ। जी। हाँ। ji, ji. हाँ।
यूजुअली क्या राइटर आएगा कभी दस की मीटिंग में साढ़े ग्यारह बजे आ गया, हाँ वही, और फिर वो गांजा वांजा फूकेंगे, अपने जोन में रहेंगे, they pretend to be creative, उससे डायरेक्टर और प्रोड्यूसर पक जाते हैं, बोले क्या है भाई मुद्दे पे आओ ना यार तुम, क्या है ना बेवकूफ़ी तुम्हारी।
हाँ, वो उनकी इमेज भी वैसी बनी है, बड़ी सी दाढ़ी, सिगरेट पीते हुए और वो। हाँ। हम्म। हाँ। सही।
तो मेरा कुछ, I am a very discipline person, मैं कभी लेट नहीं होता, है ना, I am very, मतलब घड़ी मिलाते लोग क्या अरे आ गया विपुल ग्यारह बजे ना आता है, मैं यूजुअली मैं अर्ली जाता हूँ, बॉम्बे का ट्रैफिक बड़ा विचित्र है, तो कई बार ऐसा हो जाता, पर मैं कभी लेट नहीं होता, मेरा पॉलिसी है।
हाँ। हाँ। सही। हम्म। हाँ, हाँ, हाँ। सही है।
और ये मैंने कि महानुभाव से सीखा, बच्चन साहब से सीखा, बच्चन साहब इतने बड़े आर्टिस्ट है, कभी लेट नहीं होते, is a very big man.
हम्म। हम्म। तो बिल्कुल सर, हमने मतलब एक अच्छा बढ़िया आपका इंटरव्यू किया। थोड़ा आ, मन तो और बातें करने का कर रहा है, पर फिलहाल हम यहाँ पर मुझे लगता है आ, interview को ख़त्म करना चाहिए।
Done,
उसके लिए मैं चाहूँगा जो हमारा एक पहला मोटिव था एकेडमिक पॉइंट ऑफ व्यू से, लास्ट में आप क्या कहना चाहेंगे अगर मेरा कोई सवाल छूट गया हो या आपको ऐसा लगता है कि इन्होंने ये चीज़ नहीं पूछी है या ऐसा नहीं किया है, आपकी लाइफ लेसन से आप क्या सीखे हैं एक स्क्रिप्ट राइटर के तौर पर, और क्या आप एक मैसेज देना चाहेंगे स्क्रिप्ट राइटिंग की टिप्स या टेक्निक्स बताना चाहेंगे, जो भी आप अपने मन से बताना चाहें।
नहीं देखिए, स्क्रिप्ट राइटिंग की टेक्निक तो बड़ा लंबा प्रोसेस है, मतलब उसके लिए तो जीवन निकल जाता है।
हाँ जी।
बट अगर किसी को इंटरेस्ट है स्क्रिप्ट राइटिंग के बेसिक तरीके सीखने का, तो मेरी जो किताब है, you may put my screenshot, film की कहानी कैसे लिखे, तो उस वो किताब किसी को जिसको इंटरेस्ट है स्क्रिप्ट राइटिंग का, तो उसमें मूलभूत तरीके मैंने सिखाए हैं, तो वो समझ, वो पढ़ के काफ़ी आइडिया आ जाएगा।
जी। हाँ। बिल्कुल। जी।
Then you have to see, देखिए खाली पढ़ा, इंजीनियरिंग कॉलेज में चार सौ लड़के होते हैं, सभी एक ही पढ़ते हैं, इंजीनियरिंग पढ़ते हैं, लेकिन मतलब कुछ एक्सेप्शनल इंजीनियर रेंचो तो एक ही बनता है ना, वो वो पैशन पहले आपने सीख लिया, फिर उसमें आपने ईजाद की, वो क्या है ना, तो ऐसा होता है।
हाँ। <laughs> सही बात है। हाँ। हम्म।
तो बेसिक तरीके तो मैं सिखा दूंगा, फिर आपके अंदर कितना है उसको उसको आप तरह से तरह से लेके जाओ।
जी। वो फिर वो रीडिंग स्किल्स पे है।
हाँ, तो स्क्रिप्ट राइटिंग ऐसा it's an all, हम सीखते रहे, रोज नए नए तरीके आते हैं, बदलते रहते हैं, कुछ और सोचते रहते हैं, प्रोसेस है पूरा।
तो हाँ। हम्म। तो बिल्कुल सर, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
My pleasure, thank you very much.
आपने मतलब बहुत ही अपना अमूल्य समय दिया और इतने पेशेंस के साथ आपने हमसे बातचीत करी, बड़ा ही मज़ा आया और ये आज हमारा मुझे लगता है interview बड़ा सफल रहा।
बढ़िया।
यहाँ पे हम interview को समाप्त करते हैं। हमने आज सुना vipul k rawal सर को, जिन्होंने बड़ी अच्छी तरह से film scripting की बारीकियां बताई। इसी तरह और भी लोगों को हम आपसे मिलवाते रहेंगे, Journalism एंड मास कॉम की बारीकियों को सिखाते रहेंगे इस क्रिएटिव फॉर्म के जरिए। अगली बार फिर मिलेंगे। मैं Gaurav Dubey आपके सामने फिर आऊंगा JMC Study Hub में, JMC Study Hub के इस शो bade aaram se।
<laughs> तो ऐसा होता है।
भाई आइए सर, यहाँ बैठ के बात कर लेते हैं थोड़ा सा।
हाँ चलो बैठ जाते हैं।
ये बच्ची भी बेचारी थक गई होगी, पकड़े पकड़े।
अच्छा ऐसा तो हम बैठेंगे तो अच्छा, वेरी गुड।
इसका इसका कैमरे में बड़ा इंटरेस्ट है सर। और।